Hello everyone, very good morning सभी को। कैसे हैं आप सभी? सो, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है engineers wallah यूट्यूब चैनल पर। और वापस से मैं आप लोगों का welcome करती हूँ इस कलाम सीरीज़ में, जिसमें हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं नए नए, और कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देख रहे हैं। और क्वेश्चंस प्रैक्टिस के साथ साथ आप लोगों का सब्जेक्ट का बहुत अच्छे से I hope revision भी हो रहा है, है ना। आज हम लोग एक नया सब्जेक्ट मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, transportation engineering. और transportation engineering के आज हम बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो बेसिकली आज जिन टॉपिक्स के क्वेश्चंस क्लास में प्रैक्टिस होंगे, जिन पर हम फोकस करने वाले हैं, एक एक करके हम उनके बारे में भी डिस्कस करते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग सभी को, कैसे हैं आप लोग? एक बार जल्दी से मुझे बता दीजिए, वॉइस क्लियर है सभी को? Good morning, good morning everyone. जल्दी से बता दीजिए, फिर आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए, क्योंकि आप लोग सभी अपना टाइम निकाल कर सुबह जल्दी उठकर आए हो, है ना। कमेंट सेक्शन में एक बार मुझे बता देना अगर आप सभी को आवाज़ क्लियर आ रही है, कोई इशू तो नहीं है। अगर बीच में कोई प्रॉब्लम आती है तो भी बता देना, और कोई डाउट रहता है तो भी बता दीजिएगा। और transportation engineering तो बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और बहुत ही अच्छी अच्छी इमेजेस और डायग्राम के साथ मैं आप लोगों को चीज़ें समझाऊंगी, ताकि, क्योंकि देखो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है ना जिसमें बहुत सारी चीज़ें आपको प्रैक्टिकल देखने के लिए मिलती हैं, है ना। तो वो जो प्रैक्टिकल भी आप लोगों को देखने को मिलता है, कुछ कुछ मैं कोशिश करूंगी कि आप उसको प्रैक्टिकल चीज़ से रिलेट कर सके जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चंस तो होंगे ही बहुत ज़्यादा अभी सॉल्व, देखते हैं। आ, क्लास में ना शुभम, ऐसा नहीं है कि क्लास मुझे कोई फिक्स कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए फिक्स है कि इतने बजे तक ही लेनी है। क्लास का ऐसा है कि मैं आप आज कुछ क्वेश्चंस का टारगेट लेकर आई हूँ, मैं वो क्वेश्चंस आप लोगों को करवाऊंगी। तो वो क्वेश्चंस आप लोग जितना अच्छा रिस्पॉन्स करते हो, जितना जल्दी जल्दी रिस्पॉन्स करेंगे, और उस अकॉर्डिंग हमारी क्लास चलेगी, ठीक है। मैक्सिमम टू आवर्स की रह, रहती है कोई भी क्लास, लेकिन अभी हम लोग देखते हैं कितना जाएगा। Yes, voice is audible, good morning everyone. चलिए, यस, आज तो अशोका बैच भी स्टार्ट है। मुझे बहुत लोगों ने मैसेज भी किया था कि मैम अशोका बैच भी तो आज से स्टार्ट है, उसकी क्लास की टाइमिंग हमारी इवनिंग में है ना, आपको बताया था, तो आज से बैच स्टार्ट हो चुका है। ओके, चलिए तो शुरू करते हैं अभी की क्लास। देखिए आज हमारा जो सब्जेक्ट है that is transportation engineering, और transportation engineering में ही हमारा हाईवे इंजीनियरिंग भी आता है और इसमें ही हमारा रेलवे इंजीनियरिंग भी आता है। सो, आज हम हाईवे इंजीनियरिंग के ज्योमेट्रिक डिज़ाइन ऑफ हाईवे और ट्रैफिक इंजीनियरिंग फोकस करेंगे इन दो टॉपिक्स के ऊपर mainly. Geometric design of highway एक ऐसा टॉपिक है, अगर आप SSC JE का प्रीवियस ईयर एग्जाम देखोगे, प्रीवियस कुछ ईयर का एनालिसिस करोगे, बहुत सारे क्वेश्चंस इस टॉपिक से आ रखे हैं। और ट्रैफिक के ना बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस आते हैं जो स्टेट एग्जाम्स में आते हैं और एसएससी एग्जाम में आते हैं। तो मैं आपको वैसे ही क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाऊंगी आज की क्लास में, जिस तरीके के क्वेश्चन पुराने कुछ एग्जाम्स में आ रखे हैं, ठीक है। और आप सभी ने बहुत अच्छे सा रिस्पॉन्स देना है, साथ साथ क्लास इंटरेक्टिव रहनी चाहिए। जो नहीं समझ आएगा तो आपने कमेंट सेक्शन में वो पूछना है, और आ, समझ आ रहा है तब तो आगे बढ़ते ही जाएंगे, उसी स्पीड से बढ़ते जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। आज मैं कोई टाइमर स्टार्ट नहीं कर रही हूँ, आपके रिस्पॉन्स पे डिपेंड करेगा कितना जल्दी आप आंसर करेंगे, फिर वैसे ही हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आ, अशोका बैच आज से ही स्टार्ट हो रहा है। मॉर्निंग में जो क्लासेस हैं बिल्कुल नॉन टेक्निकल क्लासेस मॉर्निंग में चलेगी, और इवनिंग में शाम को चलने वाली आपकी आज आ, क्या कहते हैं इसे, फ्लूइड मैकेनिक्स, फ्लूइड मैकेनिक्स भी स्टार्ट हो रहा है आज से, ठीक है। घर से लाइव नहीं हूँ, आप लोगों के लिए जल्दी उठ कर आई हूँ और आप लोग भी आए हो, है ना। कल आप कह रहे थे, कल बहुत लोगों से बात हुई, वो कह रहे हैं कि मैम आठ बजे तो बहुत जल्दी होता है। आज मैं देख रही थी, अब आज बाहर निकलो जरा, आठ बजे जल्दी कहाँ से लग रहा है आपको? आठ बजे तो इतनी सुबह हो गई है, सारी दुनिया उठ गई है, सब काम पे जा रहे हैं, आठ बजे जल्दी कह रहे थे क्लास के लिए। चलिए शुरू करें, बताइए जल्दी से कमेंट सेक्शन में स्टार्ट करें आज की क्लास। चलो आगे चलते हैं, तो स्टार्ट करते हैं। ओके, आज जैसा मैंने आप लोगों को बताया, आज की क्लास में हम ज्योमेट्रिक डिज़ाइन ऑफ हाईवे और ट्रैफिक इंजीनियरिंग इन दो टॉपिक्स पर फोकस करेंगे, और इनके जितने भी क्वेश्चंस हैं जो बेसिक कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है और कुछ चीज़ें ऐसी है जो बेसिक टर्म्स हम लोगों को पता होनी चाहिए, डेफिनेशंस हम लोगों को पता होनी चाहिए, वैसे कुछ क्वेश्चंस मैं आज की क्लास में लेकर आई हूँ। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं और आंसर्स आप लोगों ने करने हैं जो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस है, ठीक है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, मैं क्वेश्चन को दो बार पढ़ूंगी, अगर आपको नहीं समझ में आता है तो बोल दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? The road development plan for India for the period of 1981 to 2001 is known as Lucknow road plan, Nagpur road plan, Bombay road plan या फिर कानपुर रोड प्लान। क्या आंसर होना चाहिए? हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ रोड्स से ये टॉपिक से ये क्वेश्चन लिया गया है कि रोड्स की डेवलपमेंट कैसे कैसे स्टार्ट हुई। तो वहाँ पर जो ये आपका इंट्रोडक्शन चैप्टर है हिस्टोरिकल डेवलपमेंट, वहाँ से आपको यही कुछ टर्म्स याद रखनी है और कुछ ईयर्स याद रखने हैं कि कब से कब क्या होता है। जल्दी से आंसर बता दीजिए। 1981 से 2001 के लिए जो रोड डेवलपमेंट प्लान था वो कौन सा था?
अच्छा, सभी का आंसर आ रहा है Lucknow road plan which is option A, कुछ लोग कह रहे हैं ऑप्शन बी। सबसे पहले जब रोड की डेवलपमेंट स्टार्ट हुई तो सबसे पहले आया Nagpur road plan. Nagpur road plan के लिए ईयर क्या था? नागपुर रोड प्लान आपका 1943। ये सारे जितने भी रोड प्लान थे ये 20 ईयर रोड प्लान थे, जिसमें हमने कुछ ना कुछ 20 साल का टारगेट रखा था कि India में जब रोड की डेवलपमेंट स्टार्ट हुई तो हमने सोचा कि हम लोग 20 साल का कुछ टारगेट रखेंगे, जब वो पूरा होगा फिर नेक्स्ट 20 साल का टारगेट रखेंगे। तो ये 1943 से 1963 तक का जो टारगेट सेट किया गया था ये कितने टाइम में पूरा हो गया? ये 20 साल से पहले ही पूरा हो गया। इसलिए नागपुर रोड प्लान के लिए ईयर क्या है? 1943 से 1963, लेकिन वो दो साल पहले ही कंप्लीट हो गया। अगर हमने 20 साल ये टारगेट रखा, ये दो साल पहले कंप्लीट हो गया, तो अगला 20 ईयर रोड प्लान आ गया। नेक्स्ट 20 ईयर रोड प्लान कौन सा था? बॉम्बे रोड प्लान 1961 टू 1981। ठीक है, क्यों ये दो साल पहले शुरू हो गया? क्योंकि ये दो साल पहले खत्म हो चुका था। और तीसरा जो रोड प्लान था दैट इज 1981 टू 2001। तो आप सभी का आंसर करेक्ट है जिसने अभी अभी बताया लखनऊ रोड प्लान जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो आपको ये जितने भी मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर्स का ये याद लिखा है यहाँ पर, ये आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले आएगा नागपुर रोड प्लान, फिर बॉम्बे रोड प्लान, फिर लखनऊ रोड प्लान। कैसे याद रखोगे? आपको एग्जाम में याद रखना है सबसे पहले कौन सा आया था। तो आपको एनबीएल या एनबीएल है ना, एनबीएल से एक छोटा सा टर्म बना लेना, नहीं भूलेंगे। एन से हो गया नहीं भूलेंगे, है ना, तो सब नहीं भूलेंगे याद रखोगे तो वैसे ही नहीं भूलोगे आप लोग। तो Nagpur road plan, Bombay road plan और लखनऊ रोड प्लान। तो लास्ट वाला है लखनऊ, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब जैसे जैसे रोड की डेवलपमेंट स्टार्ट हुई, हमारे टारगेट जो अचीव हुए, हमारी उन टारगेट को अचीव करने में ना कुछ अलग अलग कम्युनिटीज आई जिन्होंने बोला वो हेल्प करेंगे अलग अलग तरीके से। So Indian road Congress form हुआ, आईआरसी, जो आप देखते हो, जिसने बहुत सारे प्रोविजंस हमें दिए। तो आईआरसी कब आया था पिक्चर में? नहीं नहीं, इससे पहले मेरी एक सर्वे की क्लास हो चुकी है, मुकु चौहान सर्वेइंग का क्लास हो चुका है जिसमें हमने क्वेश्चंस और प्रैक्टिस किए थे। आईआरसी कब फॉर्म हुआ था? 1927, 1934, 1929 या 1939? क्या करेक्ट आंसर होगा? बिल्कुल आ, कुछ लोग कह रहे हैं 1934 और कुछ का आंसर आ रहा है ऑप्शन ए और कुछ कह रहे हैं ऑप्शन डी। इसका मतलब कि इसमें आप लोगों को थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है। मैं आपको ना कुछ ईयर्स बताऊंगी, शुरू कहाँ से हुआ, लास्ट तक कहाँ तक याद रखना है, वो चार पांच ही याद रखने हैं आपको। मतलब अगर एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन आता भी है तो आपको यही कुछ ईयर्स होंगे जो अभी मैं आपको बताऊंगी, जो आपको ध्यान में रखने हैं। मैक्सिमम लोगों का आंसर आ रहा है ऑप्शन बी, तो 1934 Yes, 1934 is correct answer. कैसे याद रखना है, India में जब रोड की डेवलपमेंट स्टार्ट होनी थी ना, तो सबसे पहले जायकर कमेटी बनी थी। तो जायकर कमेटी ने बोला कि एक ऐसी कम्युनिटी होनी चाहिए जो हम हमें डिज़ाइन करके दे, हमारे पास एक ऐसा इंस्टीट्यूट होना चाहिए जहाँ पर हम सारे काम कर सकें। तो वो सारे प्रोविजंस जितने भी रखे थे वो जायकर कमेटी ने रखे थे। जल्दी से बता दो जायकर कमेटी कब फॉर्म हुई थी, जल्दी से बता दीजिए जायकर कमेटी कब फॉर्म हुई थी? 1927 में। 1927 में फॉर्म हुई थी जायकर कमेटी। जायकर कमेटी में डिसाइड किया गया क्या क्या हमने आगे के लिए टारगेट रखना है, ठीक है। जायकर कमेटी 1927 में, इसके बाद 1929 में आया था सेंट्रल रोड फंड, जिसके बारे में आपने सुना होगा। जितने भी रोड यूजर्स हैं, जितने भी पेट्रोल को यूज़ करते हैं, उनसे हम कुछ एक्स्ट्रा टैक्स लेते थे, जिसकी हेल्प जो हम लोग रोड डेवलपमेंट में यूज़ करेंगे। तो 1929 में आया आपका सेंट्रल रोड फंड, ठीक है, 1929। उसके बाद 1934, 1934 में क्या आया? IRC, Indian road Congress. IRC से भी डिनोट कर सकते हो ना, इंडियन रोड कांग्रेस। 1939 में क्या फॉर्म हुआ था, कोई बता सकता है क्लास में? 1939 में क्या फॉर्म हुआ था, किसी को भी आइडिया हो? 1927 में जायकर कमेटी, 1929 में सेंट्रल रोड फंड। अभी का करेक्ट आंसर है 1934 आईआरसी और 1939, 1939 में बताइए कौन आया था, क्या फॉर्म हुआ था? 1939 में हुआ था motor vehicle act, motor vehicle act, ठीक है। ये कुछ कुछ नाम है जो आपको याद रखने हैं। एक और है सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट, जिसको हम सी आर आर आई से डिनोट करते हैं, और ये कब फॉर्म हुआ था? ईयर 1950 में। तो इसका मतलब मुझे जो historical development of road first chapter है, इसमें क्या क्या ध्यान रखना है। 1927 में आपका जायकर कमेटी बना, 1929 में हमने सेंट्रल रोड फंड इंट्रोड्यूस करवाया, 1934 में आईआरसी फॉर्म हुआ, और 1939 में मोटर व्हीकल एक्ट आया, और 1950 में सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट। ये कुछ ईयर्स याद रखने हैं, सीरीज में याद रखोगे तो मुझे लगता है ज़्यादा आसान है, भूलोगे नहीं, ठीक है। आगे चलते हैं अपना थर्ड क्वेश्चन पर। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। आईआरसी रिकमेंडेशन, आईआरसी की रिकमेंडेशन के according maximum width of vehicle कितना होना चाहिए? अब देखो, जब हम लोगों को रोड बनाना है, चाहे वो वन लेन या टू लेन या फोर लेन, क्या होती है लेन वो भी मैं समझाऊंगी। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ये तो पता हो कि हम मैक्सिमम कितनी विड्थ का व्हीकल अलाउ करेंगे रोड के ऊपर, है ना।
क्योंकि जितनी विड्थ का व्हीकल होगा, जितना स्पेस वो रोड पर ले रहा होगा, उसके अलावा भी तो हमें कुछ लेफ्ट में एक्स्ट्रा स्पेस छोड़ना है, कुछ राइट में भी एक्स्ट्रा स्पेस होना चाहिए। ऐसे थोड़ा ना गाड़ी पूरी पूरी रोड के ऊपर ही चलेगी, साइड में कोई स्पेस ही नहीं है। तो इसीलिए जब भी हमें लेन की विड्थ डिसाइड करनी है तो उससे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए, मैक्सिमम विड्थ ऑफ व्हीकल हम कितना अलाउ करेंगे। अगर आप सामने से इस व्हीकल को आते हुए देख रहे हो, करेक्ट आंसर इज 2.44 मीटर, ये तो आप सभी को ही पता होना चाहिए। तो 2.44 मीटर हमने माना कि अगर एक रोड है उस पर गाड़ी चल रही है, इतनी उसकी विड्थ होनी चाहिए, प्लस कुछ ना कुछ क्लियरेंस भी होना चाहिए, तभी हम एक किसी पर्टिकुलर लेन की विड्थ डिसाइड कर पाएंगे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है 2.44 मीटर। वेरी गुड। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। The rise and fall along the road length is known as. Road की लेंथ के अलोंग जब आप चल रहे हो, कभी राइज हो रहा है कभी फॉल हो रहा है, जैसे मैं चल रही हूँ यहाँ फॉल हुआ फिर राइज हुआ, तो रोड की लेंथ के अलोंग जो राइज और फॉल होता है उसे क्या बोलते हैं? ये मैं हिंदी में एक्सप्लेन कर रही हूँ क्योंकि आप बार बार यही लिखते रहते हो कि मैम हिंदी में नहीं बोलते हो, हिंदी में नहीं बोलते हो, तो इससे ज़्यादा आसानी से क्या समझाऊँ कि जब आप चल रहे हो कभी फॉल आ रहा है कभी राइज आ रहा है, उसे क्या बोलते हैं? नहीं नहीं, कानपुर रोड प्लान नहीं था कोई भी। अब वरना आप बार बार पूछ रहे हो, कानपुर रोड प्लान कोई भी नहीं था, तीन ही ट्वेंटी ईयर रोड प्लान थे। तीन ट्वेंटी ईयर रोड प्लान के बाद अलग तरीके से डेवलपमेंट स्टार्ट हुई, 2001 के बाद अलग चीजें आई। ये ट्वेंटी ईयर रोड प्लान सिर्फ तीन ही थे हमारे पास, ठीक है। कानपुर नहीं है, कानपुर आपका वहां पर कोई ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा, सिर्फ Nagpur road plan, Bombay road plan और लखनऊ रोड प्लान, ये तीन ही रोड प्लान आए। Yes very good, correct answer. अच्छा कैम्बर होगा, कौन कह रहे हैं ये कैम्बर? कैम्बर क्या होता है, किस डायरेक्शन में होता है और किस लिए प्रोवाइड किया जाता है? हाँ ये कैसी बातें कर रहे हो आप? राइज एंड फॉल, देखो देखो अब मैं ना लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन दिखा रही हूँ, ऐसे रोड दिखा रही हूँ और इसके ऊपर ऐसे गाड़ी चल रही है, ये नीचे की तरफ जा रही है और यहाँ से मान लो आपने ऐसी एक गेम भी खेली होगी ना, और यहाँ से गाड़ी ऊपर की तरफ जा रही है, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया। जैसे जैसे मैं इस डायरेक्शन में इस तरीके से मूव कर रही हूँ, ये गाड़ी चल रही है ऐसे, आप साइड से देख रहे हो इसको, सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ मैं साइड से ऐसे देख रही हूँ तो मुझे गाड़ी ऐसे जाती हुई दिख रही है। क्या इसको कैम्बर बोलते हैं? कैम्बर तो ट्रांसवर्स स्लोप होती है, ट्रांसवर्स क्या होती है वो मैं समझाऊंगी आपको, अभी आगे है क्वेश्चन। तो rise and fall along the length of road is known as slope. Simple, ये ग्रेडियंट है, आपको मैं बता दूं अगर किसी को नहीं पता हो, जो ग्रेडियंट होता है उसी को ही हम स्लोप कहते हैं, ग्रेडियंट को ही हम स्लोप कहते हैं और ये स्लोप रिप्रेजेंट कर रहा है। सुपर एलिवेशन क्या होता है और कैम्बर क्या होता है वो अभी आगे आने वाली थोड़े से क्वेश्चंस हैं उसमें समझ में आ जाएगा, पर अलग होता है, ये ध्यान रखना है। ये क्लियर है सबको? जैसे जैसे आगे जाओगे, ये इंक्रीजिंग ग्रेडियंट, इसको क्या बोलते हैं? असेंडिंग ग्रेडियंट। असेंडिंग ग्रेडियंट या इंक्रीजिंग ग्रेडियंट या पॉजिटिव ग्रेडियंट। जब ग्राउंड में फॉल होगा, गाड़ी नीचे की तरफ आएगी, तो आप इसे क्या बोलोगे? इसे बोलते हो आप डिसेंडिंग ग्रेडियंट, डिसेंडिंग या आप इसको डिक्रीजिंग, क्योंकि कम हो रहा है तो डिक्रीजिंग बोल सकते हो, और इसी को हम क्या बोलते हैं? नेगेटिव ग्रेडियंट। कोई डाउट किसी को यहाँ तक? तो ये आ जाएगा आपका नेगेटिव ग्रेडियंट, ठीक है। चलो अब देखो, अब जो कैम्बर और सुपर एलिवेशन आंसर कर रहे थे, आपका आंसर भी आएगा अभी किसी क्वेश्चन में। अब देखिए क्या बोला है, ट्रांसवर्स स्लोप प्रोवाइडेड। ट्रांसवर्स क्या होता है मैं आपको बताती हूँ। To the road surface for the drainage of rain water is. Transverse slope जिसका मेन पर्पस क्या होता है, पानी को ड्रेन आउट करना, किस लिए प्रोवाइड जो किया जाता है उसे क्या बोलते हैं? इनमें से क्या आंसर करेक्ट होगा? ऑप्शन ए बोल रखा है कैम्बर, ऑप्शन बी बोल रखा है ग्रेडियंट, ऑप्शन सी क्या है कर्व, ऑप्शन डी का है, इसमें से कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। Transverse slope provided along the road surface, उसे हम क्या कहते हैं, ये आपको आंसर करना है। बहुत सारे लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है, correct answer is option A. हाँ तो अब देखो पिछले वाले का आंसर भी कैम्बर और इसका भी आंसर कैम्बर तो हो नहीं सकता। अब ये रोड बनाया मैंने एक, ठीक है, मैं इस डायरेक्शन में जब गाड़ी चला रही थी, इसका परपेंडिकुलर ये होगा ना। अब मैं यहाँ खड़ी हूँ, रोड सामने से ऐसे दिख रहा है मुझे, रोड सामने से ऐसे दिख रहा है, मैंने यहाँ से एक क्रॉस सेक्शन कट कर लिया, आप यहाँ से खड़े होकर देख रहे हो, जो स्लोप इस तरफ होगी perpendicular to the direction of flow, मतलब जिस डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है उसके 90 डिग्री वाले जो ये सरफेस है, इसकी जो स्लोप है, इसको बोलते हो आप ट्रांसवर्स स्लोप। किसी को नहीं समझ आया तो बताओ। आप गाड़ी चला रहे हो, उसके बिल्कुल 90 डिग्री पर जो आपका सरफेस है, इसमें क्या स्लोप दिया? आप बोलेंगे मैम अभी भी नहीं समझ में आया ट्रांसवर्स स्लोप क्या होती है। देखो देखो कितना अच्छा ये आप लोगों के लिए स्पेशल डिजाइन किया गया है डायग्राम इमेज कि आपको समझ में आ जाए। Transverse slope along the length of road. अब ये देखिए, पहले आप पहले वाला डायग्राम देखेंगे, देखिए तो पहले वाले डायग्राम में क्या दिख रहा है, ये एक ये आपका रोड है, ठीक है, उस पर गाड़ी आपकी तरफ इस डायरेक्शन की तरफ फेस करती हुई आगे जा रही है। जो स्लोप हम प्रोवाइड कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं, एक सरफेस यहाँ से देखिए यहाँ पर और यहाँ पर, तो आप देख रहे हो कि यहाँ पर जो स्लोप दी गई है ना, जिस डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है ये थीटा स्लोप है, मान लो ऐसे इंक्रीजिंग, जिस डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है उस डायरेक्शन के परपेंडिकुलर है क्या गाड़ी, ऐसे को चल रही है और स्लोप इस डायरेक्शन में है, तो इसको बोलते हैं ट्रांसवर्स स्लोप। ये होता है कैम्बर। तो कैम्बर प्रोवाइड करने का मेन रीजन क्या होता है, मेन रीजन है जो बारिश हो गई जब पानी, तो पानी इकट्ठा ना हो जाए रोड पर, वो ड्रेन आउट कर सके, पानी इकट्ठा ना हो जाए रोड पर। ये, ये भी एक कैम्बर है, कैम्बर के अलग अलग शेप होते हैं, ये भी एक कैम्बर है, तो इसमें भी सेम चीज है। ये आपके रोड का एक कॉर्नर है, ये आपका एक रोड का एक कॉर्नर है, और इसमें सेंट्रल पोर्शन को हमने रेज कर दिया हुआ है ताकि जब बारिश आएगी ना, ये इस कलर से दिख नहीं रहा देखो, ताकि जब बारिश आएगी तो बारिश वाला पानी ऐसे यहाँ से आता हुआ इस कॉर्नर में ड्रेन्स में चला जाएगा। वैसे ही जब बारिश आएगी तो यहाँ से ड्रेन्स में चला जाएगा। गाड़ी इस डायरेक्शन की तरफ मुंह करके फेस करके खड़ी हुई है, ठीक है, बिल्कुल मेरी गाड़ी है। आप लोगों ने वादा भी किया है मुझे मर्सिडीज देने का, अगर आप भूल गए होंगे, है ना, याद है ना आप लोगों को। मुझसे कल कोई पूछ रहा था कि मैम आपने तो कहा था कि हमने जो आपको गिफ्ट देना है आपको याद है या नहीं? बिल्कुल याद है, ठीक है। तो ये कैम्बर आई होप आपको क्लियर होगा, क्योंकि जब इस केस में बारिश पड़ेगी तो वो सारा पानी जो है इस तरफ वाली ड्रेन्स में चला जाएगा। अब ये जो ट्रायंगुलर शेप देख रहे हो ना कैम्बर का, ये कहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है? ये हॉरिजॉन्टल कर्व में दिया जाएगा। ये कहाँ प्रोवाइड किया जाता है? हॉरिजॉन्टल कर्व में। जब भी आप कर्व पे एंटर करोगे तो कर्व का जो बाहर वाला कॉर्नर है, आउटर एज, उसको रेज कर देते हैं with respect to inner edge, जो अंदर वाला कॉर्नर है। ये इस तरीके का कैम्बर कहाँ दिया जाता है? इस तरीके का कैम्बर दिया जाता है ऑन स्ट्रेट रोड, जो सीधे रोड है। और आप बोलोगे ये मैम तो ये तो हमें दिख, देख, देखें तो हमें समझ में नहीं आता कि कैम्बर दिया है या नहीं, ऐसे देख के नहीं पता चलेगा। जब बारिश पड़ेगी और जब उसका पानी इधर उधर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा होगा तो आप समझ जाएंगे कि कैम्बर किस तरीके का दिया हुआ है, ठीक है। चले आगे चलें, आई होप कोई डाउट नहीं होगा कैम्बर में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? Transverse slope provided on the road for drainage is camber. आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the width of carriageway. Carriageway मैंने पढ़ाया बताया था एक शॉर्ट वीडियो में, आप देखोगे तो। For the two lane road with raised curb standardised by IRC. हमने अभी पढ़ लिया आईआरसी का फॉर्म हुआ था, अब ये पूछ रहा है width of carriageway for the two lane road with raised curb. मैंने कर्ब भी समझा रखा है इसी चैनल पे, आपने देखी होगी वो शॉर्ट वीडियो जिसमें हमने कैरिज वे क्या होता है ये भी देखा है, कर्ब्स क्या होता है ये भी देखे हैं। बताइए कि क्या करेक्ट आंसर होगा इसका।
Seven metre, seven point five metre. अभी थोड़ा कंफ्यूजन है, मैं आप लोगों को बता देती हूँ। ये क्वेश्चन का आंसर सबको पता होना चाहिए, चाहे आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। आप civil Engineering आपने की है, आपको रोड्स की विड्थ कितनी कितनी होती है, सिंगल लेन डबल लेन, वो आपको आइडिया रहना चाहिए। Very good, correct answer is, हाँ सब आंसर सही आ रहा है। Correct answer is option A, correct answer is option A. Curbs क्या होते हैं और कैरिज वे क्या होता है, शॉर्ट वीडियो में समझाया, मैं फिर से बता रही हूँ। कैरिज वे हम रोड को बोलते हैं, ऐसे मैं नॉर्मल लैंग्वेज में क्या बोलूँगी कि रोड पर हम गाड़ी चलते हुए देख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर अगर हम टेक्निकल वर्ड उसके लिए यूज़ करें तो वो होता है कैरिज वे, जिसके ऊपर गाड़ियाँ चलेंगी। तो इसने बोला है विड्थ ऑफ कैरिज वे, मतलब मुझे रोड की विड्थ बतानी है for two lane road with raised curve. इस डायग्राम में देखिए आपको क्लियर हो रहा होगा, ये वही सेम गाड़ी पिछले डायग्राम वाली आ गई स्ट्रेट रोड पर अब, है ना, देखो सेम गाड़ी है। अब ये ना सेंटर लाइन है, आपको लेन में जो कंफ्यूजन है वो ध्यान से देख लेना। ये सेंटर लाइन ऑफ रोड है, ये वाली लेन हमारी एक लेन है जिस पर इस एक डायरेक्शन में गाड़ियां जाएंगी, ये वाली हमारी दूसरी लेन है जिसमें दूसरी डायरेक्शन में गाड़ी आ रही है। इसके पास वाले एरिया को भूल जाओ, तो इसको मैं बोलूँगी टू लेन रोड, इसको मैं बोलूँगी टू लेन रोड। और टू लेन रोड में ट्रैफिक कैसा है, मैंने मान लिया यहाँ से इस तरफ गाड़ी जाती है, यहाँ से इस तरफ गाड़ी आती है, इस वाले को बुला दो अभी, इस तरफ कुछ नहीं है, सिर्फ इतना ही रोड है। तो आप क्या बोलोगे, ये टू लेन रोड है और टू वे ट्रैफिक है। टू वे ट्रैफिक मतलब दोनों डायरेक्शन में ट्रैफिक चल रहा है, ये एक लेन ये दूसरी लेन। अब बोल रहे हैं टू लेन रोड में अगर आपने कर्ब भी प्रोवाइड कर दिया, ये चीज देखिए बताओ जल्दी से, इस डायग्राम में समझ आ रहा है, ये रोड जा रहा है उसके साथ एक रेज्ड पोर्शन दिख रहा है, यहाँ पर एक रेज्ड पोर्शन दिख रहा है। इस रेज्ड पोर्शन को हम क्या कहते हैं, इस रेज्ड पोर्शन को हम कर्ब कहते हैं। ये हमारे रोड को दूसरे सरफेस के साथ से अलग कर रहा है। अब कोई भी गाड़ी, जैसे मान लीजिए यहाँ पर बहुत पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक रहता है, लोग बहुत ज़्यादा होते हैं यहाँ पर, ठीक है, ये बना नहीं मुझसे अच्छा लेकिन इंसान बनाया मैंने कोई, ठीक है, तो यहाँ पर मान लीजिए लोग बहुत ज़्यादा चलते हैं तो इनका ट्रैफिक बहुत रहता है, तो हम लोग इसकी ना हाइट ज़्यादा रख लेते हैं, इसकी हाइट की वैल्यू भी आपको याद रखनी होगी, मैं आगे बताऊंगी। तो वो कर्ब हम प्रोवाइड करते हैं। कर्ब क्लियर है सबको क्या होता है? ये कर्ब आपके मेन रोड को दूसरे सरफेस से अलग कर रहा है, जहां पर बहुत ज़्यादा लोगों का ट्रैफिक होता है, जिसको हम बोलते हैं पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक। लोग बहुत ज़्यादा होते हैं, पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक वो बहुत ज़्यादा होंगे, तो आपको इस कर्ब की हाइट ज़्यादा रखनी पड़ेगी ताकि किसी भी तरह की गाड़ी फोर बाय फोर व्हीकल्स नहीं तो आपने देखा होगा इस कर्व में तो कोई भी गाड़ी आसानी से चली जाएगी, तो इसको हम बोल, इसमें आपका कोई भी बैरियर नहीं है, गाड़ी के इजीली जा सकती है दूसरी जगह पर। तो जहाँ पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता है वहाँ बैरियर टाइप कर्व दिया जाता है। बैरियर टाइप इसलिए ताकि वो गाड़ी चाहे फोर बाय फोर हो या कोई भी मॉडल हो, वो उसको क्रॉस ना कर सके। ठीक है, चले आगे चलते हैं। Super elevation is provided on a curve at inner edge. अभी अगर आप ध्यान से आज की क्लास देखोगे तो आधे क्वेश्चंस ना नहीं भी पढ़े हैं तो पिछले क्वेश्चंस का जो एक्सप्लेनेशन आप सुन रहे हो अगले क्वेश्चन में उनका आंसर मिल जाएगा। मतलब बोलना ये चाह रही हूँ कि अभी की जो क्लास चल रही है इसमें ध्यान से सुनो, आगे के आधे क्वेश्चंस बन जाएंगे आपके। Super elevation is provided on a curve at inner edge, at centre, at outer edge और क्वार्टर पॉइंट। करेक्ट आंसर क्या होगा? गुड मॉर्निंग कौशल। चलिए जो लोग ज्वाइन कर रहे हैं तो साथ साथ फ्लो में आ जाइए, क्वेश्चंस प्रैक्टिस हो रहे हैं ज्योमेट्रिक डिजाइन ऑफ हाईवे और ट्रैफिक इंजीनियरिंग के। ऑप्शन ए और ऑप्शन सी सेंटर होगा। अच्छा, ज्यादातर लोगों ने तो आंसर सी कर दिया है, अब बाकी जिन्होंने ऑप्शन ए कहा है आप एक बार देख लो, हो सकता है कि मेजोरिटी जो कह रही है वो सही हो। <clears throat> Correct answer is super elevation is provided on outer edge. मैंने आपको अभी बोला, आप जो अभी मेरी जो क्लास देख रहे हो ना, आप इसको ही ध्यान से देख लोगे तो आधे आगे के क्वेश्चन बन जाएंगे आसानी से। तो अभी पीछे क्या समझाया था, मतलब चलो मैंने कैम्बर यूज किया था शब्द, तो हो सकता है आपको ना क्लियर हुआ हो। मान लो ये रोड है, ठीक है। अच्छा, इनर और आउटर एज समझा देती हूँ आपको कि क्या होता है, बड़ा इजीली समझ में आ जाएगा। ये एक हॉरिजॉन्टल कर्व है, ये आप टॉप से देख रहे हो, और ये उसमें एक सेंटर लाइन है, इसमें गाड़ियां चल रही हैं। मैं अगर इस कर्व से एक सर्कल बनाऊं, जो कि मैं अभी ऐसे रफ सा दिखा रही हूँ, तो वो इस तरफ बनेगा, आपको ये भी समझ में आता है। ये कर्व है, आप ऊपर से देख रहे हो, इस पे गाड़ी चल रही है। आप जब इस कर्व से एक सर्कल बनाओ इस तरफ बनेगा। इस कर्व का सेंटर कहाँ पर आएगा? इस कर्व का सेंटर बोलेंगे मैम इस तरफ आएगा, ओ, ठीक है, मतलब इस सर्कल का सेंटर इस तरफ होगा। जिस तरफ सेंटर होगा उस तरफ जो लेन होगी उसको इनर लेन बोलोगे, ठीक है, और उसके बाहर वाली साइड जो लेन होगी उसको आउटर लेन बोलोगे। ये रोड है ना, ये रोड का एज है तो इसको बोलोगे इनर एज। अगर एज बोलना है तो आप इसको बोल देंगे इनर एज, और इस रोड का जो बाहर वाला किनारा है उसको आप बोल दोगे आउटर एज। तो पहली बात तो आपको बताना चाहिए इनर और आउटर एज किसे कहते हैं। तो रोड के सेंटर वाली तरफ वाले को इनर एज, बाहर वाला आउटर एज। तो अब मैंने सुपर एलिवेशन प्रोवाइड करना है। सुपर एलिवेशन हम हॉरिजॉन्टल कर्व में प्रोवाइड करते हैं। क्यों प्रोवाइड करते हैं कमेंट सेक्शन में बताइए। हॉरिजॉन्टल कर्व पर सुपर एलिवेशन क्यों प्रोवाइड करते हैं? कौन सा फोर्स है जो हमारी गाड़ी को अनबैलेंस कर देता है? यहाँ पर कौन सा फोर्स है जो हमारी गाड़ी को अनबैलेंस कर, अनस्टेबल कर देता है रोड पर? जैसे ही गाड़ी इस पॉइंट पे आएगी, इसके सीजी से बाहर की डायरेक्शन में एक फोर्स लगेगा। कौन सा फोर्स है वो बता दीजिए। वो फोर्स है हमारा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से आपकी गाड़ी बाहर की तरफ, आपने देखी होगी अगर न, वो देखा होगा रेसिंग कार्स, है ना, रेसिंग कार्स वाला वो चीज देखी होगी ना टीवी पे या कभी, तो आपने देखा होगा जैसे ही वो गाड़ी एक रोड पर आती है ना, मतलब मोड़ पर आती है, रोड पे तो चल ही रही है, तो जैसे ही वो एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे एंटर आती है ना तेज स्पीड से, तो कुछ गाड़ियां मूवीज में भी दिखाते हैं ऐसे पलट के गिर जाती हैं, बाहर की तरफ ऐसे पलटेंगी, कई बार वो सीधी भी हो जाती है और उसके टायर घिसते हुए बाहर की तरफ जाते हैं। देखा है आपने? बताओ, आपको इमेजिन हो गया होगा शायद ये सीन अगर कोई मूवी आपने देखी है तो। गाड़ी सीधी आ रही है और जैसे ही हॉरिजॉन्टल कर्व आया उस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ लगा और उसके व्हील्स घिसते हुए बाहर की तरफ जा रहे हैं और ऐसे ओवरटर्न कर गई है। तो वो ओवरटर्न करना और बाहर की तरफ उसका घिसते हुए जाना टायर्स को, जिसको हम स्किड बोलते हैं, जब टायर्स घूमे ना, जो टायर्स है ना गाड़ी के, अगर वो बिना, वो घूम नहीं रहे हैं लेकिन गाड़ी घिसती हुई आगे की तरफ जा रही है, उसको बोलते हैं स्किड होना। तो गाड़ी स्किड हो जाती है, तो वो उसको बोला हमने अनस्टेबल, है ना। देखो याद आ गया ना आपको। तो इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से ये कंपनसेट हो सके हम सुपर एलिवेशन देते हैं। तो सुपर एलिवेशन जो आप प्रोवाइड करते हो वो आउटर एज को रेज करते हो। मैंने अब आउटर एज और इनर एज समझा दिया। तो अगर ये हमारा इनर एज था, ये इनर एज था और ये हमारा आउटर एज था, तो आपने आउटर एज को रेज कर दिया। ये W आपका रोड का विड्थ है, ये इनर एज है, ये आउटर एज है, इसको आपने रेज कर दिया मान लो स्मॉल एच से, तो अब यहाँ चल रही गाड़ी। इतना ज़्यादा नहीं होता जितना मैंने बना दिया, लेकिन आपको समझाने के लिए। तो ये सुपर एलिवेशन है। आई होप आपको सुपर एलिवेशन क्लियर हो गया होगा। कहाँ दिया जाता है? हॉरिजॉन्टल कर्व पे। क्यों? क्योंकि वहाँ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। वो क्या करता है? गाड़ी को बाहर की तरफ स्किड करवाता है या ओवरटर्न करवा देता है। तो उसको कंपनसेट करने के लिए एक फोर्स आया, दैट उसको कंपनसेट करने के लिए हमने सुपर एलिवेशन प्रोवाइड किया। जैसे जैसे देखिए एक और एक बहुत ही शानदार गाड़ी है ना, ये देखिए, ये आपका हॉरिजॉन्टल कर्व का इनर एज, समझ आ रहा होगा अब इनर एज क्या है। ये आपका हॉरिजॉन्टल कर्व का आउटर एज, ये हॉरिजॉन्टल कर्व का आउटर एज। गाड़ी ऐसे जा रही है, आपको दिख रहा है कि आउटर एज रेज्ड है with respect to inner edge, आउटर एज रेज्ड है with respect to inner edge. तो यही चीज को हम क्या बोल रहे हैं हॉरिजॉन्टल कर्व में, इसी को ही हम कहते हैं सुपर एलिवेशन। और जब आप सुपर एलिवेशन दे दोगे ना तो आपको ड्रेनेज की तो कोई टेंशन ही नहीं है। जो बारिश आती भी है, बारिश पड़ रही है मान लो यहाँ पर, तो वो सारा पानी इसके इनर एज पे जाएगा, इसी को हम कैम्बर बोल देंगे। तो ऐसे अंदर की तरफ जो ड्रेन्स होंगी, जो नालियां बनी होंगी ना इस तरफ को, उसमें पानी बहेगा, ठीक है। तो अब देखो, तो ये वाला जो स्लोप दिया गया है इसको बोलते हैं हम सुपर एलिवेशन। क्लियर हो गया ना, इस इस इमेज से भी क्लियर हो गया है ना। चलिए रोड कलर बदल गया। हाँ नहीं गाड़ी चल रही है ना, आप नोटिस नहीं कर रहे हो, पर ये अलग मॉडल हो गया, ये अलग है ये गाड़ी। चलो अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। What is the value of camber that should be provided in case of bitumen pavement surface in an area of heavy rainfall? मैंने वो पॉइंट्स हाईलाइट किए जो इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको एग्जाम में सबसे ज्यादा अच्छे से देखने हैं। कैम्बर कितना दिया जाता है बिटुमिन पेमेंट में हैवी रेनफॉल अगर हो रहा हो। चलिए आंसर कीजिए। इसका टेबल है एक, वो टेबल मैं अभी आपको बताऊंगी, बिल्कुल वैसे ही यूज, वैसे ही आप लोगों को याद रखना है वो टेबल। कलर पेन यूज करना है, क्यों ये वाइट सही नहीं लग रहा? क्या आंसर करेक्ट होगा? बायोलॉजी क्यों पढ़ाएंगे हम आपको, बायोलॉजी क्यों पढ़ाएंगे, उसके लिए दूसरे चैनल है, वहां पर जाइए फिजिक्स वाला वाले। अच्छा तो हमने देखना है कि किस तरीके, अब देखिए कैम्बर तो पता है ना आपको, कैम्बर आपको पता चल गया स्लोप, ठीक है। कौन सी स्लोप? आप ट्रांसवर्स स्लोप किस लिए दी गई है? इसलिए दी गई है ताकि बारिश वाला पानी ड्रेन आउट हो सके। इतनी बात मुझे क्लियर है। आप मुझे एक छोटा सा आंसर करेंगे सब लोग कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताना। अगर एक अर्दन रोड है, समझते हो अर्दन रोड, मान लो सिर्फ मिट्टी बिछाई है और उसको कॉम्पैक्ट कर दिया है, सिंपल सॉइल वाला रोड है, और एक बिटुमिन रोड है। आप छोटा सा आंसर करना, उसके बाद मैं आपको ये समझा दूंगी वैल्यू जो याद रखनी है। बिटुमिन रोड है जिसका टॉप सरफेस ब्लैक कलर का होता है, अगर आपने देखा होगा। दोनों केसेस में हम करवा देते हैं यहाँ पर बारिश, यहाँ पर भी रेनफॉल हो रहा है, यहाँ पर भी रेनफॉल हो रहा है और यहाँ पर भी रेनफॉल हो रहा है। किस केस में आपका जो पानी है वो नीचे वाली लेयर्स में जल्दी एंटर होगा, देख के बता दोगे आंसर। पहले वाले केस में या दूसरे वाले केस में पानी किस केस में ज़्यादा जल्दी नीचे वाली लेयर्स में एंटर हो जाएगा?
ऑब्वियसली बात है अर्दन वाले केस में जिसमें सिर्फ नीचे सॉइल है, ये तो बिटुमिन रोड है, मैं इसकी लेयर्स नहीं लिख रही, नहीं तो वो अभी हम आगे पढ़ेंगे यूकी। तो ये सॉइल वाले केस में जो पानी है वो जल, जल्दी इसमें एंटर हो जाएगा। मतलब अगर मैं स्लोप देना भी चाहती हूँ ना रोड को, एक ऐसा रोड है और एक ऐसा रोड है, तो मुझे ज़्यादा स्लोप यहाँ पर रखनी पड़ेगी या यहाँ पर? ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा स्लोप यहाँ रखनी पड़ेगी, यहाँ इसके कंपैरिजन में कम रखोगे तो भी चलेगा, क्योंकि कुछ टाइम तक ये बिटुमिन रोड जो है वो पानी को नीचे वाली लेयर्स में एंटर नहीं होने देगा। तो इसका मतलब कितना ट्रांसवर्स स्लोप प्रोवाइड करना है। अगर आप ऐसा स्लोप प्रोवाइड भी कर रहे हो, ऐसा कुछ, ये जो कैम्बर हमने दिया, कैम्बर ये सामने से देख रहे हो, कैम्बर आपको पहले ही समझा दिया मैंने, तो कैम्बर हम कितना प्रोवाइड कर रहे हैं ये किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि रोड का सरफेस कैसा है। पहली बात ये आपने समझ लिया, रोड का सरफेस कैसा है उस पर डिपेंड करेगा। दूसरी बात, जहां आप रोड बना रहे हो वहां पर रेनफॉल कैसा होता है। अगर हैवी रेनफॉल होता है तो ज़्यादा स्लोप देना पड़ेगा ताकि पानी नीचे वाली लेयर्स में जल्दी एंटर ना हो, और अगर कम बारिश होती होगी तो आप लोगों को स्लोप उसके कंपैरिजन में, हैवी रेनफॉल के कंपैरिजन में कम देना होगा। क्लियर है ये ये बात समझ में आ गई? ये एक और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि कितना कैम्बर प्रोवाइड करना है, किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। ये डिपेंड करता है कि अमाउंट ऑफ रेनफॉल कितना हो रहा है और डिपेंड करता है रोड का सरफेस कैसा है, इन दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो आगे चलिए, अब मैं आपको बताती हूँ इसका आंसर कैसे याद रखना है। आपको सिर्फ ये रोड या पेवमेंट सरफेस, मैं एक टेबल में वैल्यूज यहाँ पर लिखूंगी, आपको वो वैल्यूज बिल्कुल आसान है वैसे ही याद रख लेनी है, ठीक है। आप यहाँ पर अमाउंट ऑफ रेनफॉल लिखेंगे, अमाउंट ऑफ रेनफॉल, अगर हैवी रेनफॉल हो रहा है उसके लिए ये वैल्यूज याद रखोगे, अगर आपका लाइट रेनफॉल हो रहा है, अगर आपका लाइट रेनफॉल हो रहा है तो जो मैं वैल्यूज मैं यहाँ लिखूंगी वो याद रखोगे। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी CC road, cement concrete road, दूसरा आएगा आपका बिटुमिन रोड, तीसरा आएगा हमारा water bound macadam road WBM, और तीस फोर्थ लास्ट अर्दन रोड। कोई भी क्वेश्चन आएगा ना आपका ऑब्जेक्टिव एग्जाम में कि कितना कैम्बर दिया जाता है, ये टेबल याद रख लो, इस टॉपिक के सारा क्वेश्चन जो है आपका आसानी से बन जाएगा। ये चार तरह के रोड आपको लिखने हैं। हैवी रेनफॉल में, हैवी रेनफॉल में लिखा आपको वन इन नहीं याद रखना, आपको क्या याद क्या याद रखना है, सिक्सटी, फिफ्टी, फोर्टी और थर्टी थ्री, इतना याद रखना है। Sixty, fifty, forty, thirty three, जितना यहाँ पर लिखा है, जितना यहाँ पर लिखा है वैसा ही सेम हम दूसरे कॉलम में कॉपी कर देंगे। ये फिफ्टी से शुरू होगा, sorry, one in fifty, fifty, forty, thirty three, one in, one in sixty, फिफ्टी, फोर्टी और थर्टी थ्री। देखो आप एक चीज देखना, जो चीज मैं यहाँ पर लिख रही हूँ ना वन इन फिफ्टी, वो सेम चीज वन इन फिफ्टी मैंने दूसरी तरफ कॉपी कर दी है क्या? देखो वन इन, वन इन का मतलब क्या होता है, किसी को नहीं पता है तो जल्दी से बता दो। ये यहाँ पर कॉपी हो गई है वन इन थर्टी थ्री, ये यहाँ पर कॉपी कर दी है one in fifty, forty, thirty three, fifty, forty, thirty three. यहाँ पर एक ऊपर एक सिक्सटी याद रखना है। अर्दन रोड के लिए क्या आएगा यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, वन इन ट्वेंटी फाइव। तो मैंने क्या याद रखा, दो चीजें, पचास चालीस थर्टी थ्री, पचास चालीस और थर्टी थ्री, ये तीनों को इस तरफ कॉपी कर दिया। ये टेबल याद रख लो कि ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता रही हूँ। बहुत सारे स्टेट एग्जाम्स में इससे सीधा सीधा क्वेश्चन आता है। इवन SSC JE में यहाँ से क्वेश्चंस आए हुए हैं, इवन ईएससी प्रीलिम्स में यहाँ से क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो आपको ये ऐसा याद रखना है। अब आप बोलेंगे किसी ने परसेंटेज में आंसर लिखा है, वन इन फिफ्टी फोर्टी का मतलब पता है ना आपको? नहीं पता तो एक सिंपल सी लैंग्वेज में बताऊं तो देखो वन इन फिफ्टी का मतलब क्या है, जब आप फिफ्टी यूनिट हॉरिजॉन्टल जाओ किसी रोड पर, ये यूनिट नहीं डिफाइन कर रही मीटर है किलोमीटर, फिफ्टी फिफ्टी यूनिट सीधा चलने पर ग्राउंड पे वन यूनिट का राइज हुआ, पचास यूनिट में इस तरफ गई, वन यूनिट का राइज हो गया। आप देख रहे हो यहाँ पर एक स्लोप बन गई ना, ये जो स्लोप बनी इसी को बोलते हैं वन इन फिफ्टी, ठीक है। ये वन इन थर्टी थ्री का मतलब थर्टी थ्री यूनिट आगे जाओगे तो ग्राउंड में वन यूनिट का राइज होगा और इस स्लोप को बोल देते हैं वन इन थर्टी थ्री। क्लियर सबको? इसी को परसेंटेज में लिखना है, कितना आसान है। वन इन फिफ्टी को परसेंटेज में लिखो, one by fifty multiply by hundred, one by fifty multiply by hundred percentage में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये कितनी वैल्यू आ गई, टू परसेंट। तो अगर परसेंटेज में पूछते हैं तो आप वैसे भी याद रख सकते हो, ऐसे याद रखना है तो ये भी आसान है, ये वाली वैल्यू सेम यहाँ पर कॉपी करनी है। कोई डाउट किसी को यहाँ तक जल्दी से बता दीजिए, क्लियर है यहाँ तक? ये टेबल याद रख लेना, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ ये इंपॉर्टेंट है। Fifty forty thirty three, fifty forty thirty three, ये सिक्सटी अलग आएगा, ट्वेंटी फाइव अलग आएगा। स्लोप मैंने आपको बता दी क्या होती है, ठीक है। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैम्बर में रेनफॉल क्यों अफेक्ट करता है? कैम्बर में रेनफॉल इसलिए अफेक्ट करता है ना क्योंकि आपने देखो कैम्बर को प्रोवाइड इसलिए कराया है ताकि जितना भी पानी है वो ड्रेन आउट हो सके। जैसे ये मैं कैम्बर प्रोवाइड कर रही हूँ, यहाँ पर गाड़ी चलने वाली है ऐसे, यहाँ पर बारिश आएगी और बारिश का पानी जो है वो यहाँ पर हमें ड्रेन्स, जो नालियाँ बनी होंगी, जो आप वेस्ट वाटर इंजीनियरिंग में पढ़ोगे तो उन उसमें चला जाए। आप नहीं चाहते कि ये जो आपने पेवमेंट बनाई है, पेवमेंट, अब अलग अलग टर्म्स आएंगे जैसे डाउट आएंगे। पेवमेंट मान लो मैं फ्लेक्सिबल पेवमेंट बना रही हूँ, soil sub grade, sub base, base course, surface course. आप नहीं चाहते नीचे वाली लेयर्स में पानी एंटर हो। अगर वो नीचे वाली लेयर्स में पानी एंटर हुआ, यहाँ पर जो मटेरियल है वो उसको खराब करेगा। तो मैं चाहती हूँ जो पानी आए वो ड्रेन आउट हो जाए ऊपर वाले सरफेस से ही, तो इसलिए स्लोप प्रोवाइड करते हैं। तो जब बारिश जिस जगह में ज़्यादा होगी वहाँ स्लोप ज़्यादा देनी पड़ेगी ताकि पानी जल्दी ड्रेन आउट हो जाए। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। लेटरल कोएफिशिएंट और लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट कितना कितना होता है? लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट और <clears throat> लेटरल कोएफिशिएंट की वैल्यू पूछ रखी है, क्या आंसर करेक्ट होगा? Very good, correct answer is 0.15 lateral coefficient of friction. अच्छा ये बताओ, लेटरल लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट समझते हो क्या होता है? लेटरल और लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन क्या होता है? यस, करेक्ट आंसर इज, देखो इस तरीके के क्वेश्चन में एग्जाम में ध्यान रखना है कि पहले क्या पूछा है बाद में क्या पूछा है। तो इसने बोला है सबसे पहले आपको लेटरल बताना है, लेटरल का आंसर इज 0.15 और लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन की वैल्यू वेरी करती है पर 0.35, कितना वेरी करती है मैं बता दूंगी। तो करेक्ट आंसर, वेरी गुड, सभी का आंसर आ गया 0.35 एंड 0.15। पहले लेटरल पूछा है, बाद में लॉन्गिट्यूडनल पूछा है। ये एक गाड़ी चल रही है, ये गाड़ी चल रही है, देखिए इस डायरेक्शन में, आप इस गाड़ी में चल रहे हो, इस डायरेक्शन में जा रहे हो। जैसे ये गाड़ी ब्रेक अप्लाई करेगी, जैसे ये गाड़ी ब्रेक अप्लाई करेगी तो कौन सी फोर्स है जो इसको अपोज करेगी, ब्रेक करने के लिए रोकेगी? ये आप इस डायरेक्शन में गाड़ी चला रहे हो, आपने सडनली ब्रेक अप्लाई करी तो ऐसी कौन सी फोर्स है गाड़ी के व्हील और सरफेस, रोड के सरफेस के बीच में जो उसको रेजिस्ट करेगी आगे से चलने के लिए? बताओ वो कौन सी फोर्स है? वो जो फोर्स है वो है फ्रिक्शन फोर्स। तो जिस डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है उसके सेम ऑपोजिट डायरेक्शन में जो फ्रिक्शन यहाँ पर एक्ट कर रहा है, इसे कौन सा फ्रिक्शन कहते हैं? लॉन्गिट्यूडनल। जिस डायरेक्शन में गाड़ी जाएगी उस डायरेक्शन में जो फ्रिक्शन होगा उसे बोलेंगे आप लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन। अगर कोएफिशिएंट लिखना है तो वो हो जाएगा लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। ठीक है, तो आप बोलेंगे कि लेटरल का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब लेटरल को अगर मैं बोलूं, आप गाड़ी को एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे चला दो, टॉप से देख रहे हो, ये रोड की सेंटर लाइन ऐसे दिख रही है आपको, ये हॉरिजॉन्टल कर्व है, ध्यान रखिएगा, एच सी से डिनोट कर रहे हो।
जैसे ही गाड़ी हॉरिजॉन्टल कर्व पे एंटर हुई, अभी थोड़ी देर पहले आपने बताया था इस पे कौन सी फोर्स लगेगी, centrifugal force, centre centrifugal force CG से बाहर की तरफ, ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग गई। अब ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या चाहेगी कि गाड़ी के व्हील स्किड करते हुए बाहर की तरफ जाएं, जैसा आपको इस एरो में दिख रहा है उस तरफ को गाड़ी को घिस के इसके व्हील स्किड करवाना चाहेगी। उसको रेजिस्ट करने के लिए, अब मैं बोल रही हूँ गाड़ी तो सीधी चल रही थी आगे की तरफ, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स रेडियली आउटवर्ड लग रही है सीजी से, तो फ्रिक्शनल फोर्स किस डायरेक्शन में लग रही है? अब गाड़ी स्किड इस तरफ को होना चाह रही है, उसको फ्रिक्शन रेजिस्ट कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो इस केस में जो फ्रिक्शन लग रहा है वो आपका जिस डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है उसके ट्रांसवर्स डायरेक्शन में लग रहा है। तो ये वाली जो आपका फ्रिक्शन होगा इसे कौन सा फ्रिक्शन बोलते हैं? इसे बोलते हैं लेटरल फ्रिक्शन, लेटरल फ्रिक्शन। तो ये फ्रिक्शन लेटरल है, तो इस केस में आप जब कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कंसीडर करोगे वो 0.15 लोगे। यहाँ से एक बात तो क्लियर है, जब भी हॉरिजॉन्टल कर्व पे गाड़ी होगी तो आप फ्रिक्शन कोएफिशिएंट कितना लेंगे, 0.15 लेंगे। कोई डाउट किसी को? ये लेटरल फ्रिक्शन 0.15, जिस डायरेक्शन में गाड़ी जा रही है उस डायरेक्शन में जो फ्रिक्शन कोएफिशिएंट होगा that is longitudinal coefficient of friction. चलिए आगे चलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही आसान। Lag distance is the distance travelled on the road by vehicle in. Question में पूछना चाह रहा है ये कि लैग डिस्टेंस किस डिस्टेंस को बोलते हैं जो जो ट्रैवल किया है किसी व्हीकल ने, किसी गाड़ी ने, किस टाइम में, परसेप्शन टाइम में जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है क्या वो लैग डिस्टेंस होता है, वोल्यूशन टाइम, इमोशन टाइम या टोटल रिएक्शन टाइम। क्या आंसर करेक्ट होगा कमेंट सेक्शन में बताइए। Lag distance is the distance travelled by frictional force lateral, ठीक है। Lag distance is the distance travel by the on the road by vehicle in कौन से टाइम में? आंसर बता रहे हैं ऑप्शन ए, ऑप्शन डी, बाकी लोग आसान क्वेश्चन है, सभी ने आंसर करना है। Correct answer is option D. अगर आपने sight distance, stopping sight distance topic पढ़ रखा है एसएसडी, वहां पर आता है ये लैग डिस्टेंस। अभी समझाऊंगी मैं आपको, नहीं भी पढ़ा है तो आपको मजा आ जाएगा अभी समझ के लैग डिस्टेंस क्या है। ये तो सिंपल सी कहानी है, मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देने वाली हूँ, शायद इसी के साथ मैंने डायग्राम लगा रखा है। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, जिसने भी ऑप्शन डी बताया वो हमारा बिल्कुल सही है। अब लैग डिस्टेंस समझना सब लोग ध्यान से क्या होता है, इसी के साथ साथ समझेंगे कि रिएक्शन टाइम क्या होता है, टोटल रिएक्शन टाइम क्या होता है, ठीक है। अगर मैं आपको बोलती हूँ कि मैंने आपको एक गरम गरम चाय का ग्लास स्टील का एकदम से सडन हाथ में दे दिया, तो आप क्या करेंगे, उसे एकदम से आपको वो सेंसेशन सेंस फील होगा और आप उसे छोड़ देंगे, हो सकता है आपका हाथ जल जाए, है ना। तो आपका रिएक्शन क्या था कि एकदम से आपने उस ग्लास को छोड़ दिया।
तो वैसा ही मैंने देखना है यहाँ पर रिएक्शन टाइम क्या होता है। देखिए जरा, क्या वही सेम वाली सेम गाड़ी आ गई हमारी तीसरी फोर्थ वाली स्लाइड वाली। देखो मान लो कि यहाँ पर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, ऑब्स्ट्रक्शन कुछ भी हो सकती है, आगे पेड़ गिरा गिरा हो सकता है, हो सकता है चार लोग मिलकर लड़ाई कर रहे हो, हो सकता है कुछ भी हो रहा हो, मेला लगा हुआ है, कुछ हो रहा है यहाँ पर, हमें नहीं पता क्या हो रहा है, ठीक है। अभी आपने, आप यहाँ वाली गाड़ी और यहाँ वाली गाड़ी को भूल जाओ, आप यहाँ नहीं हो, यहाँ भी नहीं हो, आप कहाँ पर हो अभी, आप यहाँ पर हो, ठीक है। मैं यहाँ पर अभी गाड़ी चला रही हूँ, ठीक है, <clears throat> बहुत अच्छी कार है ना इसलिए लगाई हुई है मैंने ये। तो यहाँ पर हूँ मैं अभी, मैं यहाँ से उस ऑब्स्ट्रक्शन को देखना चाह रही हूँ, तो मुझे समझ नहीं आ रहा सामने देख के कि वो क्या है, वो चीज़ क्या है सामने ऑब्स्ट्रक्शन। फिर क्या होता है, अभी गाड़ी चल रही है, जब गाड़ी चलते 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 यहाँ से फर्स्ट पॉइंट से जैसे ही सेकंड पॉइंट पे पहुंची, फर्स्ट पॉइंट से मैं ऐसे सोच रही हूँ अच्छा शायद ये हो सकता है, शायद वो हो सकता है, मेरे मन में बात चीज़ें आ रही है, शायद ये हुआ होगा इसलिए आगे ट्रैफिक जाम लगा हुआ है। जैसे ही मैं टू पर पहुंची, मेरे को सामने वाली ऑब्स्ट्रक्शन थोड़ी क्लियर दिख गई, अब समझ में आ गया अच्छा आगे तो ये चीज़ हो रखी है, आगे मेला लगा हुआ है, लोगों का रश है। तो जब मैं दो पे पहुंची, मुझे समझ में आ गया कि अभी जो मेरी गाड़ी की स्पीड है, अगर मैं इस पे ब्रेक अप्लाई करूंगी, अभी जो मेरी गाड़ी की स्पीड है अगर मैं अभी ब्रेक लगाऊंगी तो वो थोड़ी देर आगे जाकर रुकेगी, तभी मैं सेफली अपनी गाड़ी को स्टॉप कर पाऊंगी, तभी मैं सेफली अपनी गाड़ी को स्टॉप कर पाऊंगी। तो मैंने कितना डिस्टेंस, गाड़ी ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया जब तक उसने ब्रेक पर पैर नहीं रखा था। यहाँ पर रिएक्शन का मतलब क्या है, जैसे ही मैं ड्राइवर का पैर ब्रेक पर जाएगा मतलब वो रिएक्ट कर दिया आपने सामने वाली सिचुएशन को देखकर। तो फर्स्ट से सेकंड तक जाने तक जो डिस्टेंस ट्रेवल किया उसे बोलते हैं लैग डिस्टेंस। वन से टू तक जाने के लिए आपने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया उसे बोलते हैं लैग डिस्टेंस। और कितना टाइम लगा, कितना टाइम लगा ये सब सोचने में, आगे क्या होगा ये होगा, और ब्रेक तक पैर ले जाने में, उस टाइम को बोलते हैं आप टोटल रिएक्शन टाइम। इसको बोलते हैं रिएक्शन टाइम, मतलब सामने वाली सिचुएशन को देखकर कितने टाइम में रिएक्ट किया। रिएक्ट करना मतलब ब्रेक पर पैर रखना। ब्रेक अप्लाई कर दी, इस पॉइंट पे ब्रेक अप्लाई करी, गाड़ी यहाँ जाके रुकी, तो इस डिस्टेंस को कौन सा डिस्टेंस बोलते हैं, जल्दी से बता दो। ब्रेक अप्लाई करने के बाद गाड़ी ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो कौन सा डिस्टेंस होता है? <clears throat> ब्रेक अप्लाई करने के बाद जो गाड़ी डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है इसे बोलते हैं ब्रेकिंग डिस्टेंस, इसे बोलते हैं ब्रेकिंग डिस्टेंस। ब्रेक अप्लाई करने के बाद जो डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, तो मान लो ये डिस्टेंस d1 है, मान लो ये डिस्टेंस d2 है। कोई आपसे पूछे कि स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस किन दो डिस्टेंस का सम होता है, तो आप आंसर क्या करोगे, lag distance plus braking distance is equals to your stopping sight distance. तो ये टाइम, कितने टाइम में उसने लैग डिस्टेंस कवर किया, उसे हम क्या बोलते हैं, रिएक्शन टाइम। समझ में आ गया अच्छे से? यहाँ से यहाँ तक पहुँचे, ब्रेक अप्लाई करी, तो तब तक का time reaction time, lag distance, brake के बाद गाड़ी ने कितने डिस्टेंस बाद जाके आगे रुकी, दैट इज ब्रेकिंग डिस्टेंस। कोई डाउट यहाँ तक? सारी चीजें क्लियर हो रही है? जल्दी से बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में, तभी इसी सेम एनर्जी से मैं आगे कंटिन्यू कर पाऊँगी। D one plus D two, very good, lag distance plus braking distance. तो क्वेश्चन में हमसे पूछा क्या हुआ था, lag distance is the distance travel on the road in total reaction time. जल्दी से बताना जरा, ये रिएक्शन टाइम कितना होता है फॉर स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस? Imran क्या होता है ना, देखो ये रिएक्शन टाइम वैसे मैं प्रैक्टिकली बात करूँ तो वेरी करता है। जैसे मान लो मैंने नई नई गाड़ी चलानी सीखी है और मुझे दिख रहा है आगे बड़ा ज़्यादा रश लगा हुआ है, तो मैं क्या करूँगी, पहले ही ब्रेक पे पैर ले जाऊँगी और मैं स्लो कर दूँगी अपनी गाड़ी कि मैं सेफ हूँ। अब कोई पिछले बीस साल से गाड़ी चला रहा है, उसको पता है कि वो गाड़ी पूरी कंट्रोल कर सकता है, तो वो बोलेगा अभी आगे जाके देख लेंगे क्या होगा, वहाँ ब्रेक लगा लूँगा अगर ज़रूरत पड़ेगी। तो मतलब मेरे लिए रिएक्शन टाइम ज़्यादा था, उस पुराने ड्राइवर के लिए रिएक्शन टाइम बहुत कम था। तो रिएक्शन टाइम पॉइंट फाइव सेकेंड से लेकर ये आपका तीन सेकेंड तक जा सकता है, उससे ज़्यादा भी जा सकता है। पर जब हमें यहाँ पर एसएसडी निकालना है, कुछ वैल्यूज़ कैलकुलेट करनी होती है, तो हमें कुछ वैल्यूज़ को फिक्स करना पड़ता है, जैसे उनको सॉल्व करने के लिए, तो मैं उसको टू पॉइंट फाइव सेकेंड मान रही हूँ, ये वेरी कर सकता है, ठीक है। और ये ज़ीरो भी हो सकता है। ज़ीरो कब होगा? जैसे अभी मैं चल रही हूँ, सडनली सामने कोई इंसान रोड क्रॉस कर रहा है, तो मेरे को सडन ब्रेक अप्लाई करनी पड़ेगी, आपको टाइम नहीं मिलेगा वहाँ रिएक्शन टाइम, ब्रेकिंग टाइम, आपने उसी टाइम ब्रेक अप्लाई करी, गाड़ी रुक गई, ठीक है। तो ऐसा भी होता है। चलो आगे चलते हैं। The PEVE theory, the letter I and E respectively stand for. PEVE theory हम लोग कब पढ़ते हैं? पीव थ्योरी हम पढ़ते हैं जब हमने रिएक्शन टाइम कैलकुलेट करना होता है। ये सेम चीज जो मैं आपको समझा रही थी ना, ये रिएक्शन टाइम, जितने टाइम में आप ब्रेक पर पैर रख रहे हो उससे पहले के जो स्टेप्स हैं, क्या क्या हुआ, दिमाग में कैसे पता चला कि आगे कुछ है, फिर समझ में आया, फिर हमारे माइंड ने प्रोसेस किया, फिर हमने ब्रेक अप्लाई करी, वो जो थोड़ा सा टाइम है उसके लिए हम पढ़ते हैं पीव थ्योरी। क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी से बता दीजिए करेक्ट आंसर। पीव थ्योरी में आई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है और ई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? आई और ई क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं? बहुत सारे लोगों का आंसर ऑप्शन डी आ रहा है, बहुत सारे के सभी का आंसर ऑप्शन डी आ रहा है, तो मुझे लग रहा है आप सभी को पता ही है इसका आंसर क्या होने वाला है। तो answer is option D, very good. Intellection and emotion. P क्या रिप्रेजेंट कर रहा है इस पीव थ्योरी में? P is the perception time, P is perception, I is intellection, याद रखना ये ऑब्जेक्टिव आपके स्टेट एग्जाम्स में आता है ये, इसका फुल फॉर्म में कोई भी चीज पूछ लेंगे आपसे, इसको क्या बोलते हैं। आई ई रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर इमोशन, ई रिप्रेजेंट कर रहा है इमोशन, वी रिप्रेजेंट कर रहा है वोलिशन। आप बोलेंगे कि मैम इसका काम क्या है, आपने बोल तो दिया कि जब हम रिएक्शन टाइम कैलकुलेट करते हैं, जब हम रिएक्शन टाइम कैलकुलेट करते हैं तो वो पीव थ्योरी की हेल्प से करते हैं, P I E V, perception, intellection, emotion, volition. और रिएक्शन टाइम क्या था, यही तो समझा था हमने। जब मैं यहाँ पर थी, ब्रेक अप्लाई करने से पहले पहले कितना टाइम मैंने लिया, उसको हमने बोला रिएक्शन टाइम। तो पीव थ्योरी में परसेप्शन मतलब सामने देखकर मैंने ऐसे सोचा, अच्छा ये हुआ होगा, अच्छा वो हुआ होगा, सामने मेला लगा होगा, सामने आ, कुछ भी एक्स वाई जेड हो रखा है, वो था परसेप्शन। फिर इंटेलेक्शन आपके माइंड में गया, आपके माइंड में न्यूरॉन्स थे, उन्होंने प्रोसेस किया, और प्रोसेस करने के बाद इमोशन, किस इमोशन से आप गाड़ी चला रहे हो, कभी गुस्से में होते हैं, कभी बहुत खुश होते हैं, तो उस पर डिपेंड कर जाता है ब्रेक लगाने का तरीका। आपने गाड़ी चलाई होगी तो आप जानते ही हो, नहीं चलाई गाड़ी में बैठे हो, किसी को गुस्सा आया, कोई खुश है तो वो तो भी जानते हो। तो emotion. Last step volition, volition मतलब रिएक्ट करना, जैसे हमने ब्रेक पे पैर रखा, वो था वोलिशन। तो परसेप्शन, इंटेलेक्शन, इमोशन और वोलिशन, लास्ट में जाकर हमारी गाड़ी रुक गई। तो ये इंटेलेक्शन और emotion is correct answer. Next question देखिए, बिल्कुल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की हेल्प से मनीष हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। Stopping sight distance SSD for two way traffic with single lane road is equals to stopping sight distance. पिछले डायग्राम से समझ में आ जाएगा जो अभी मैंने आप लोगों को समझाया, रिएक्शन टाइम वाला, वो किसके बराबर था, लैग डिस्टेंस और ब्रेकिंग डिस्टेंस का सम जो होता है that is equals to stopping sight distance. अब बोल रहे हैं टू वे ट्रैफिक, ये भी मैंने थोड़ी देर पहले ही समझाया था, जो लोग लेट आए हो ना क्लास में, आप थोड़ी देर पहले देख लेना स्लाइड, वहां समझा रखा है टू वे ट्रैफिक क्या होता है और लेन क्या होती है वो भी बताया है। और single lane road is equal to, correct answer is, एक साथ एक सब्जेक्ट स्टार्ट होगा अशोका बैच में, और आप पीडब्ल्यू ऐप पे जाकर एक बार चेक कर लीजिए, state AE JE category select कीजिए पीयूष, तो वहाँ पर आज हमारा मैकेनिकल और civil Engineering का same subject fluid mechanics start हो रहा है। एक टाइम पे एक सब्जेक्ट चलेगा, वो कंप्लीट होगा, फिर अगला टेक्निकल आएगा। Correct answer is very good, correct answer is option C. पहले मुझे बताओ स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस क्लियर है आपको? लैग डिस्टेंस और ब्रेकिंग डिस्टेंस दोनों समझ में आगे क्या होते हैं? अब मैं आपको बिल्कुल सिंपल भाषा में समझाती हूँ कि ये स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस क्या होता है और साइट डिस्टेंस कितना है, ठीक है। मैं अभी यहाँ पर खड़ी हूँ, मान लो मैं रोड पर यहाँ पर अभी किसी किसी भी रोड पर अभी नॉर्मल खड़ी हूँ, यहाँ से रोड की सेंटर लाइन सबने देखी है, रोड की सेंटर लाइन के अलोंग मैं कितना डिस्टेंस क्लियरली सामने देख पा रही हूँ, मैं कितना डिस्टेंस सामने क्लियरली देख पा रही हूँ, that is sight distance. Sight distance मतलब कितना डिस्टेंस आप देख पा रहे हो। स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस का मतलब क्या हुआ, कितना डिस्टेंस पहले मुझे सामने वाली कोई ऑब्स्ट्रक्शन या ऑपोजिट लेन से आती हुई गाड़ी, गलत डायरेक्शन में आ रही है गाड़ी, कितना डिस्टेंस पहले वो मुझे दिख जानी चाहिए। रोड की सेंटर लाइन के अलोंग ही है ये डिस्टेंस, कि मैं सेफली ब्रेक अप्लाई कर सकूँ। ब्रेक अप्लाई करना मैं गाड़ी को रोकना भी, रोकने से भी मतलब हो सकता है या उसको स्लो कर सकूँ। तो कितना डिस्टेंस पहले मैं सेफली ब्रेक अप्लाई कर सकूँ या फिर मैं गाड़ी को स्लो कर सकूँ, तो कितना डिस्टेंस पहले मुझे वो दिख जानी चाहिए, that is stopping sight distance. Vehicle को सेफली रोकने के लिए कितना डिस्टेंस क्लियरली विजिबल होना चाहिए, that is stopping sight distance. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं थी, वो दूर ऑब्स्ट्रक्शन थी, तो इतना डिस्टेंस मुझे चाहिए अपना कि मैं इतना डिस्टेंस के बाद गाड़ी सेफली रुक सकती है, इसे बोलते हैं stopping sight distance, that is correct definition. अब आपको लेन्स मैंने समझा दिए, मान लो ये सिंगल लेन है, सिंगल लेन रोड की विड्थ बता दो कमेंट सेक्शन में जल्दी से, सिंगल लेन रोड की विड्थ बता देंगे सब लोग। सिंगल लेन रोड की विड्थ कितनी होती है, single lane road, single lane road की विड्थ कितनी होती है ये बता देना। तो मैंने अभी बताया था, इससे पहले क्वेश्चन डिस्कस किया था कि 2.44 मीटर रोड की, रोड पर जो व्हीकल चलेगा हमने उसकी विड्थ को मानना है। आप सिंगल लेन की बता दो, तब तक इसका आंसर जिसने भी two times of stopping sight distance बोला है वो बिल्कुल करेक्ट है। ये सिंगल लेन रोड है और एक डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है, ठीक है, एक डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है, यहाँ कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, इसको कुछ डिस्टेंस पहले ये क्लियरली दिख जानी चाहिए ताकि ये सेफली ब्रेक अप्लाई कर सके। तो उसको हमने क्या बोल दिया, उसको हमने बोल दिया स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस। अब दूसरा केस देखिए जरा, अगर मैं बोलूं <clears throat> एसएसडी है, ठीक है, अगर मैं, सॉरी थोड़ा गलत हो गया, ये भी सिंगल लेन रोड है पर ये वन वे ट्रैफिक था, वन वे मतलब एक ही डायरेक्शन में जा रहा है गाड़ी, आराम से रोक देगी इस ऑब्स्ट्रक्शन को देख के, ये कुछ भी हो रखा है। अब ये ही सेम सिंगल लेन रोड है, एक गाड़ी यहाँ से आ रही है और एक गाड़ी यहाँ से यहाँ से आ रही है, है तो सिंगल ही lane road, single lane road की width very good, single lane road की विड्थ है 3.75 मीटर। अब देखो, जब एक गाड़ी सिंगल लेन की विड्थ इतनी है और 2.5 मीटर हमारी रोड की विड्थ है, यहाँ से ये आ रही है, यहाँ से ये आ रही है, इसको भी इससे कोलिजन नहीं होना चाहिए, इस गाड़ी का भी इससे कोलिजन नहीं होना चाहिए। मतलब व्हीकल वन के लिए भी स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस कुछ होगा और जो दूसरी व्हीकल सामने से आ रही है उसके लिए भी कुछ स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस होगा, जो इनकी स्पीड पे डिपेंड करेगा कि ये कितनी स्पीड पे चल रही है, ये कितनी स्पीड पे चल रही है। तो अगर लेन एक ही है ना और एक सिंगल लेन में मैं भी ए, एक गाड़ी यहाँ से लेकर जा रही हूँ और सामने से भी कोई आ रहा है, तो दोनों का कोलिजन ना हो तो दोनों को तो रुकना ही पड़ेगा। अगर मैं रुक गई तो दूसरा आ जाएगा, अगर वो नहीं रुका तो मैं चली जाऊँ, तो दोनों को रुकना पड़ेगा सेफली। तो इस केस में आपका एसएसडी किसके बराबर दिख रहा है, डायग्राम से पता चल रहा है, SSD is equals to two times of stopping sight distance for two way traffic single lane road. Single lane road, एक डायरेक्शन से ट्रैफिक, दूसरे डायरेक्शन से traffic, two times of SSD. कोई डाउट किसी को? कोई कूपन कोड नहीं होता है यहाँ पर, ठीक है। कोई डाउट किसी को? तो ये आ जाएगा answer two times of stopping sight distance. आगे चलिए, A vehicle has the wheel base of 6.5 meter. अब व्हील बेस इस तरीके से मान सकते हैं कि एक व्हीकल की लेंथ 6.5 मीटर है। What is the off tracking while negotiating a curve? Off tracking मतलब गाड़ी ट्रैक से, गाड़ी रोड से कितना बाहर जा रही है, तो गाड़ी रोड से कितना बाहर जाएगी नेगोशिएटिंग अ कर्व्ड पाथ, अगर वो किसी कर्व्ड पाथ पर है, with mean radius of 32 metre, जिस कर्व का रेडियस 32 मीटर्स है on a single lane road. चलिए, ऑफ ट्रैकिंग मैंने बता दिया क्या होता है, अगले डायग्राम से मैं समझा दूंगी आपको ऑफ ट्रैकिंग क्या होता है, और आप बोलेंगे मैम ये तो हमने रोड पे देखा भी हुआ है, इसीलिए तो हाईवे इंजीनियरिंग इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। जितनी चीज़ें मैं बता रही हूँ आधी तो ऐसी हैं जो आप लोगों ने ऑब्जर्व की होगी, अब आपको उनका नाम पता चल जाएगा कि अच्छा इसको ही तो ये बोलते थे, यही तो इसका फॉर्मूला था जो हमने पढ़ा था, है ना। चलिए क्या आंसर होगा इसका? Very good, formula is L square by two R, formula is L square by two R. <clears throat> मैं आपको इस क्वेश्चन को, a vehicle has a wheel base, इस क्वेश्चन को ना थोड़ा सा अगर मैं जल्दी करना चाहूँ तो मुझे कैलकुलेशन पार्ट को स्ट्रॉन्ग करना होगा। मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगी कैलकुलेट करने के लिए, जो आपके ना काम आ जाएगी, कभी ना कभी काम आ ही जाएगी। जब आप कोई न्यूमेरिकल करो तो आप थोड़ा जल्दी सॉल्व कर पाओगे। तो उस ट्रिक की, आ, की हेल्प से हम इसका कैलकुलेशन थोड़ा आसान कर सकते हैं। तो आंसर मुझे मिल रहा है point six six metre, very good.
बहुत अच्छा तैयार कर रहे हो, बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहे हो, तभी आप इतने सारे आंसर्स करेक्ट बता पा रहे हो। तो इतना अच्छा रिस्पॉन्स आपका आ रहा है, तो मैं आपको बोलूँगी अपनी तैयारी जो कर रहे हो ना, बस उसमें जो थोड़ी बहुत मैंने एक वीडियो बनाई थी उसमें ये कहा था, देखो एक बात मैं आपको फिर से बताती हूँ, जैसे हमारे कई बार ना एग्जाम नहीं निकलते, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये एनालाइज करना कि क्यों क्वालिफाई नहीं हुआ। एक तो होता है कि मैं तैयारी नहीं कर रही और मैं पेपर देने चली गई, सुनना ध्यान से, अगर मैं तैयारी नहीं कर रही और मैं पेपर देने चली गई तो अब तो हम कुछ बोल ही नहीं सकते कि हाँ क्यों अच्छा नहीं गया, कोई रीज़न ही नहीं है, तैयारी नहीं की थी आपने। अब मैं पूरा पढ़ के जा रही हूँ, लेकिन फिर भी मैं पेपर में अगर अच्छा नहीं कर पाई तो उसका रीज़न क्या है, क्योंकि मुझे अगली बार फिर से पेपर देना है, ये पोस्ट नहीं तो कोई और पोस्ट आएगी उसके लिए पेपर देना है, तो अब मैं क्या कमियां थी मेरी जो मैं पूरी नहीं कर पाई, तो वो मुझे ना सोचना पड़ेगा। मैंने आपको बोला था कि आप टेस्ट सीरीज बहुत सारी देते हो कि मैम बहुत सारे टेस्ट दिए थे, एनालाइज ही नहीं किया मेरी गलती क्या थी। हो सकता है कि आप क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा दे रहे हो, है ना। तो वो सारी प्रॉब्लम्स जो होती है ना, जो बहुत ज़्यादा तैयारी करने के बाद भी अच्छा नहीं अटेम्प्ट कर पाते, मैं आप लोगों को यही बोलूँगी कि आप ज़रूर सोचना इस बारे में कि मैंने कहाँ गलती की थी, है ना। मैंने ऐसा तो नहीं है कि मैंने कोई सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट छोड़ दिया था, या हो सकता है जो मैंने स्टडी मटेरियल जो जिससे भी मैं पढ़ रही थी, जो भी मेरे पास नोट्स थे, या वो कम तो नहीं थे। हो सकता है मैंने पढ़ा ही कम था तो एग्जाम में कैसे मुझसे सॉल्व होगा वो क्वेश्चन, तो अपनी गलती नहीं है वो, मतलब थोड़ा सा उसमें हमें काम करना होगा, थोड़ा और पढ़ना होगा। तो इस चीज़ को ना सोच लेना थोड़ा ऐसे आ, वो आ, अपने पर, मतलब ऐसे मत सोचना कि इस बार नहीं हुआ तो अगली बार कैसे होगा। तो अगली बार हो सकता है अगर आप ये देख लोगे कि मैंने गलती कहाँ पर की है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है पॉइंट सिक्स सिक्स मीटर। अब ऑफ ट्रैकिंग क्या होती है वो इस डायग्राम से समझ में आएगी। ये देखो एक बड़ा सा ट्रक है, ये भी आपने गानों में देखा होगा कहीं ना कहीं। ये ट्रक है, जब ये सीधा जा रहा था ना तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, जैसे ये एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे टर्न लिया, इस डायग्राम से कितना अच्छा क्लियर हो रहा है, जैसे ये टर्न लिया, ये गाड़ी का ना यहाँ पर जो व्हील्स होंगे ना गाड़ी के, एक तो फ्रंट व्हील होते हैं, एक रियर व्हील होते हैं, जो पीछे यहाँ पर पहिए लगे होंगे ना इसमें, इन्होंने जो रास्ता, इन्होंने जो पाथ ट्रेवल किया, पाथ ट्रेवल समझते हो ना, जो इन्होंने रास्ता कवर किया वो सेम नहीं दिख रहा ना। आगे वाले व्हील्स इस पाथ से जाएंगे, पिछले वाले व्हील अलग पाथ से जाएंगे। अब अगर मैं ऐसा रोड बना देती, सिंपल ऐसा रोड बना देती और यहाँ से मैं इसको ऐसे टर्न करवा देती, आप मुझे बताओ ये गाड़ी मुड़ती कैसे? ये तो आपके रोड से बाहर ही चली जानी थी, आपके रोड से बाहर चली गई ना। आपके रोड, ये जो रोड है, मैं अगर इतना ही विड्थ रखती स्ट्रेट पर भी और हॉरिजॉन्टल कर्व पे भी सेम रखती, तो जो व्हीकल्स है जब वो मुड़ती हैं, बड़ी बड़ी व्हीकल्स, जब आपने देखा होगा रेयर व्हील और फ्रंट व्हील अलग अलग पार्ट ट्रेवल करते हैं, तो इस वजह से ये जो इसके व्हील मेन ट्रैक से बाहर चले गए, मेन रोड से बाहर चले गए, इसको बोलते हैं ऑफ ट्रैक होना। गाड़ी ट्रैक से बाहर जा रही है, that is off tracking. I hope आपको ऑफ ट्रैकिंग क्लियर हो गया होगा कि क्या होता है। अभी क्योंकि ऑफ ट्रैक हो रहा है ना, तो आपको रोड की विड्थ हॉरिजॉन्टल कर्व स्टार्ट होने, हॉरिजॉन्टल कर्व पर थोड़ी बढ़ानी पड़ेगी। जितनी सीधी रोड पे उससे काम नहीं चलेगा, बढ़ाना पड़ेगा ताकि ऐसा ना हो कि गाड़ी ऑफ ट्रैक हो और रोड ही ना हो, है ना। सेफ भी, सेफ्टी का भी तो ध्यान रखना है अगर रोड बना रहे हो। तो ये ऑफ ट्रैकिंग का फॉर्मूला किसके बराबर होता है? L square by two R. क्योंकि गाड़ी ऑफ ट्रैक कर रही है तो मुझे कुछ ना कुछ रोड पर एक्स्ट्रा वाइडनिंग देनी पड़ेगी, रोड को एक्स्ट्रा वाइडनिंग, उसकी विड्थ बढ़ानी पड़ेगी। कितनी विड्थ बढ़ाऊंगी? एक लेन है तो एक लेन के अकॉर्डिंग बढ़ाऊंगी, अगर दो लेन है तो दो लेन के अकॉर्डिंग बढ़ाऊंगी। तो एक्स्ट्रा वाइडनिंग जो आप ऑफ ट्रैकिंग फिनोमिना की होने की वजह से प्रोवाइड करते हो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं मैकेनिकल वाइडनिंग। क्या बोलते हैं इसे? मैकेनिकल वाइडनिंग। और ये बड़े लोग गलती करते हैं, तो मैं आपको इसीलिए इस बात पर फोकस करना चाहती हूँ कि जब आप जब आप वाइडनिंग निकालोगे ना तो आपको नंबर ऑफ लेन कंसीडर करनी है, क्योंकि एक ही टाइम पे दो लेन रोड है, दो गाड़ियां एक साथ मुड़ रही हैं, तो दोनों ही ट्रैक से एक सेम टाइम पे ट्रैक से बाहर जाएंगी, दोनों में सेम टाइम पे ऑफ ट्रैकिंग होगा। तो मतलब मुझे दोनों लेन्स की विड्थ बढ़ानी पड़ेगी। तो जब मैं रोड की विड्थ बढ़ाऊंगी ना, तो मैं ये देखकर बढ़ाऊंगी कि ऑफ ट्रैकिंग जो हो रही है व्हीकल की कितनी लेन में हो रही है। तो एन जो मैंने यहाँ पर लिखा, N is the number of lane, ठीक है। अगर मैं अकेला ऑफ ट्रैकिंग की बात करती हूँ तो उसका सिंपल इतना ही मतलब है कि गाड़ी कितना ट्रैक से बाहर जा रही है। ये मतलब नहीं है कि वन लेन है, टू लेन है, थ्री लेन है। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना, इस बात का ध्यान रखना। तो एल का मतलब है लेंथ ऑफ व्हील बेस, मतलब गाड़ी की लेंथ कितनी है, लेंथ ऑफ व्हील बेस, इसकी लेंथ कितनी है, ये स्मॉल एल। आर का मतलब होता है रेडियस कर्व की, जहां पर इसने टर्न लिया अभी, ये ये रेडियस कितना है कर्व का, R, R is the radius of curve, ठीक है, R is the radius of curve. समझ में आ गया? ट्रैक से बाहर जाना और ऑफ ट्रैकिंग क्या होता है, जल्दी से बता दो। तो यहाँ पर फॉर्मूला जब उसने जब उसने एक्स्ट्रा वाइडनिंग पूछी होगी, आगे ये क्वेश्चन आएगा, जब एक्स्ट्रा वाइडनिंग पूछी होगी तो नंबर ऑफ लेन्स कंसीडर करोगे, अगर नहीं पूछी होगी तो ऑफ ट्रैकिंग में लेन्स नहीं निकालोगे। ये दोनों डिफरेंस क्लियर है? कब मुझे लेन्स कंसीडर करना है और कब लेन्स नहीं कंसीडर करना है, जल्दी से बता दीजिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या करना था हमने?
Vehicle has the wheel base of 6.5 metre, मतलब व्हीकल की लेंथ व्हील बेस दे रखा है 6.5 metre. What is the off tracking? जब ऑफ ट्रैकिंग निकालनी है तो लेन्स को लिखना ही नहीं है, मुझे देखना है कि गाड़ी कितना ट्रैक से बाहर गई। Is L square by two R. While negotiating a curve of radius 32 metre, क्या आएगा? एल इज 6.5 का square divided by two into radius of curve is 32। आपको एक छोटा सा ट्रिक बता दूं 6.5 स्क्वायर को जल्दी सॉल्व करने के लिए, बोलो। अगर आप कमेंट सेक्शन में थम्स अप या कुछ ब-, मुझे रिएक्ट करके बताओगे तभी मैं बताऊंगी कि आप एग्जाम में इसको सॉल्व करने का टाइम कैसे बचा सकते हो। मुझे जोश दिखना चाहिए आप में कि हाँ मैम समझना है कि कैसे जल्दी कर सकते हैं, नहीं तो जैसे आप मल्टीप्लाई करते आ रहे हो वैसे ही करना है इसको सॉल्व। क्यों? देखते हैं कितने लोग इंटरेस्टेड है ये 65 का स्क्वायर थोड़ा जल्दी करने में। आप में से आधे लोगों को पता भी होगा, लेकिन मैं थोड़ा सा एक, अ, जिससे आपका कुछ टाइम बच जाएगा, थोड़ा भी टाइम बचाना एग्जाम में मतलब अगला क्वेश्चन एक और कर पाना, क्योंकि एस एस सी एग्जाम जो अभी देकर आए हैं कुछ स्टूडेंट्स, आपने बोला कि मैम हमें टाइम ही नहीं मिला क्वेश्चन पढ़ने का, इसलिए नहीं मिला ना। अगर हम टाइम बचा लेंगे तो हम और क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, और और क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे तो मार्क्स भी बढ़ जाएंगे हमारे, है ना, हम और ज़्यादा पास हो जाएंगे। ये, ये दिखा ना जोश, मज़ा आ गया। देखो 65 का स्क्वायर करना है ना, 64 तो नीचे है, चलो इसको हम ना राउंड फिगर में 65 लिख लेंगे जब मुझे सॉल्व करना हो। 65 का स्क्वायर, स्क्वायर कैसे करोगे? 5 का स्क्वायर कर दो, वो आपने यहाँ पर लिख दिया 25, 5 का स्क्वायर कर दिया, लिख दिया 25, ये बीच में पॉइंट लगा हुआ है ना डेसिमल, डेसिमल यहाँ लगा लिया। 6 से अगली टर्म क्या होती है? 7, 6 के बाद क्या आता है? 7 आता है। सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, तो फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव। समझ में आया कि नहीं आया? 42.25 बन गया डिवाइडेड बाय 64। अब, अब मुझे यहाँ पर ये चार ऑप्शन दिए थे, मुझे इनमें से सबसे नियर आंसर देखना है, तो मैं 64 को 64 को 65 बना सकती हूँ और देख सकती हूँ कि पहली टर्म 0 पॉइंट किससे जा रही है, 6 से ही जाएगी। अगर आप इसको सॉल्व करो, सारे ऑप्शन में एक ही है और सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है। हमारा आधा टाइम इसको सॉल्व करने में भी चला जाता है। आप इसको और आसान कैसे बना सकते हो, अगर इसको 64 नहीं रखना, आप 65 लेकर सॉल्व कर सकते हो। ये स्क्वायर लेना समझ में आ गया? अब मुझे बताओ, जल्दी से आंसर करना, 55 का स्क्वायर कितना होगा, जल्दी से बता दो। वैसे ये क्लास हमारी अभी ये वाली नहीं है, लेकिन हमें कैलकुलेशन में इससे हेल्प मिल जाए तो इससे अच्छी बात क्या है। 55 का स्क्वायर बता देना ज़रा कितना होगा। अगर ये समझ आया होगा तो आप ये सही बता दोगे 55 का स्क्वायर कितना है। अभी का क्वेश्चन का इसका आंसर तो 0.66 मीटर होगा। 55 का स्क्वायर कितना होगा, इसी तरीके से सॉल्व कीजिए ज़रा।
तो पहले क्या करना है मुझे, पहले मुझे फाइव का स्क्वायर करना है, तो पहले मुझे फाइव का स्क्वायर करना है, तो वो मैंने लिख दिया ट्वेंटी फाइव, और पाँच से अगली टर्म क्या होती है सिक्स, पाँच के बाद क्या आता है छः, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री जीरो टू फाइव। ऐसी ऐसी ट्रिक्स मैं आपको बताती रहूंगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे जैसे हम थोड़े थोड़े न्यूमेरिकल्स करते जाएंगे मैं ये बताती जाऊंगी कि यहाँ से आप अपने शायद कुछ सेकंड्स बचा सकते हो, कुछ सेकंड्स या कुछ मिनट बच गए तो बहुत बड़ी बात है, आपका एक क्वेश्चन और सॉल्व हो जाएगा एग्जाम में। तो आंसर क्या हो जाएगा थ्री जीरो टू फाइव। अरे आप लोग तो प्रो बन गए, देखो अभी कोई भी स्क्वायर करवा लो आप तो एकदम कर लोगे। चलो अब थोड़ा अपना civil पे वापस आ जाते हैं, है ना। चलिए देखिए, gradient on a highway is one in twenty, slope twenty unit horizontal, one unit vertical. Gradient on a highway is one in twenty, radius दे रखा है दो सौ मीटर, स्लोप इतनी दी है, रेडियस दिया है। आफ्टर ग्रेड कंपनसेशन, मतलब स्लोप में कंपनसेशन लगाने के बाद grade to be provided should not be less than four percent. ये उसने आपको समझाने के लिए जानकारी दे दी कि जब आप ग्रेड कंपनसेशन अप्लाई कर भी दोगे तब भी वो फोर परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। ये उन्होंने एग्जाम में भी आपको पढ़ा दी है एक लाइन की, आपको अगली बार पेपर के लिए याद रहे। तो ग्रेड कंपनसेशन निकालना है, मेन चीज़ें तीन यही है, एक ग्रेड हमें दी हुई है, रेडियस हमें दिया है, ग्रेड कंपनसेशन निकालना है। जल्दी से बता दीजिए, इसके दो दो फॉर्मूलाज हैं, वहां से आ जाएगा सीधा सीधा आंसर। और ग्रेड कंपनसेशन क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा बेसिक से समझा दूंगी फिर कि ग्रेड कंपनसेशन क्या है। <clears throat> बैंक एग्जाम की ट्रिक है, चलो जिस भी एग्जाम की हो, हमें तो अपने पेपर में जल्दी अटेम्प्ट करके आना है ना। बैंक एग्जाम को स्पेसिफाई नहीं कर सकती हूँ मैं कि उसी के लिए, लेकिन हाँ वहाँ पर ऐसी ट्रिक सिखाई जाती है, ऐसा आप बोल सकते हो, है ना। जहाँ से भी सीखने को मिले सीख लो, अच्छा ही है हमारे लिए तो, एग्जाम में हम ज़्यादा क्वेश्चंस करके आएंगे। Correct answer is option C लिख रहे हैं कुछ लोग, कुछ लोग ज़्यादातर तीन चार लोगों ने आंसर किया है, ऑप्शन सी होगा तो बताइए। <clears throat> देखो grade compensation is equals to thirty plus R by R और सेवेंटी फाइव अपॉन आर। यहां से जब मैं सॉल्व करूंगी ना तो मुझे पहली बात रेडियस की वैल्यू को मीटर में पुट करना है और जो मेरे पास आंसर आएगा वो यहाँ पर परसेंटेज में आंसर आएगा। तो मुझे रेडियस की वैल्यू को 200 पुट करना था, तो 30 प्लस 200 बाई टू हंड्रेड और सेवेंटी फाइव बाई टू हंड्रेड। आपको क्या करना है, इन दोनों का मिनिमम देखना है ना, एग्जाम में टाइम बचाना है, आप इसको सॉल्व ही मत करना। टू थर्टी बाई टू हंड्रेड और सेवेंटी फाइव बाई टू हंड्रेड, कौन सा ज़्यादा छोटा होगा? सेवेंटी फाइव बाई टू हंड्रेड, देखने से पता चल रहा है। तो ग्रेड कंपनसेशन उसने पूछा हुआ है, कितना ग्रेड में कंपनसेशन अप्लाई करोगे is the minimum of these two values. Correct answer क्या होगा, क्या बताया आपने? कुछ लोगों ने ऑप्शन सी भी बताया था, जिसने सी बताया था अभी क्या गलत है, है ना? Thirty plus R by R, seventy five by R. अगर मैं बोलूँ ये पॉइंट थ्री एट परसेंट आ रहा है, ये ग्रेड कंपनसेशन है, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। गलती कहाँ करते हो, ग्रेड कंपनसेशन पूछा होता है, कंपनसेटेड ग्रेडियंट निकाल के आते हो। ग्रेड कंपनसेशन क्या है, ध्यान से सुनिए, छोटा सा ब्रीफ में समझा रही हूँ। जब आप किसी रोड पर गाड़ी चलाओगे ना, एक वर्टिकल कर्व है, मैं यहाँ गाड़ी चला रही हूँ, एकदम से ऐसा स्टीप ग्रेडियंट आ रहा है जिसमें आपको फर्स्ट गियर पे गाड़ी चलानी पड़ रही है, तो ऊपर की तरफ जा रही है गाड़ी। इसी के साथ साथ हॉरिजॉन्टल कर्व भी आ गया, उसको देखो यहाँ से समझो। या आप अगर हिली एरिया में से बिलोंग करते हो, हिली एरिया में रहते हो तो आपने देखा होगा, देखो यहाँ से गाड़ी आ रही है ना, एक वर्टिकल कर्व भी है, ऊपर की तरफ स्लोप भी है, और साथ में ही हॉरिजॉन्टल कर्व भी आ गया। जहाँ वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कर्व दोनों साथ में आ जाए तो वहाँ ना एक प्रॉब्लम होती है कि जितना इंजन गाड़ी को पावर दे रहा होता है ना, तो वर्टिकल कर्व की वजह से कुछ रेजिस्टेंस आ जाती है, और जब हॉरिजॉन्टल भी साथ में आ जाए वहाँ भी रेजिस्टेंस आ जाती है। मैं इन टर्म्स में ज़्यादा डिटेल में अभी नहीं जा रही। तो इस ऐसे रोड्स पर अगर मुझे ग्रेडियंट प्रोवाइड जितना भी करना था, मान लो एक्स परसेंट, मुझे उसको थोड़ा कम करना पड़ता है ताकि गाड़ी ऐसा ना हो कि चल ही ना पाए, ऐसा ना हो कि रेजिस्टेंस ज़्यादा हो और गाड़ी जो पावर इंजन दे रहा है वो कम हो, तब तो रुक जाएगी। हिली एरिया से कौन कौन बिलोंग करते हैं अभी कमेंट सेक्शन में बताना। आपने देखा होगा ऐसे रोड पे कई बार जो हेवीली लोडेड ट्रक है वो रुक जाते हैं, वो रुक जाते हैं, वो आगे चल ही नहीं पाते हेवीली लोडेड ट्रक। क्यों? क्योंकि उनको रेजिस्टेंस ज़्यादा मिल रही है एज कंपेयर टू जितना उनको इंजन पावर दे रहा है, है ना। तो हम नहीं चाहते कि सारी गाड़ी ऐसी जगह रुक जाए, तो हम कंपनसेशन देते हैं। तो ग्रेड कंपनसेशन का फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया, इन दोनों का मिनिमम होता है थर्टी प्लस आर बाय आर और seventy five by R. Correct answer is point three eight. अगर आपको इस क्वेश्चन में ये पूछा होता कि कंपनसेटेड ग्रेडियंट कितना होगा, अगर आपसे ये पूछा होता कि कंपनसेटेड ग्रेडियंट कितना होगा, तो आप क्या बोलोगे कि मैम जितना भी ग्रेडियंट आपने पहले प्रोवाइड करना था which is one in twenty, percentage में कितना हो जाएगा वन इन ट्वेंटी इंटू हंड्रेड। जितना आपने प्रोवाइड करना था उसमें आप कंपनसेशन अप्लाई कर दो, उसमें आप कंपनसेशन कितना अप्लाई करना है जो हमने निकाला है अभी ज़ीरो पॉइंट थ्री एट परसेंट, तो माइनस इतना कर दिया। आप यहाँ से निकालेंगे कि कंपनसेशन अप्लाई करने के बाद कितना ग्रेडियंट आया, उसको बोलते हैं कंपनसेटेड ग्रेडियंट। क्लियर है?
ग्रेड कंपनसेशन मतलब मुझे कितनी वैल्यू कम करनी है, ग्रेड कंपनसेशन, ग्रेड में कितनी वैल्यू कम करनी है। और अगर लिखा है कंपनसेटेड ग्रेडियंट, कंपनसेशन करने के बाद ग्रेड की वैल्यू कितनी होगी, दोनों मतलब अलग है ना, एक पहले दूसरा बाद में, है ना। कश्मीर से और एक क्या बढ़िया बात है, आपने भी देखा होगा फिर तो ऐसा, आपने तो बिल्कुल ही देखा होगा। मैं भी शिमला से हूँ तो मैंने भी देखा ही है। तो ये आ गया पॉइंट थ्री एट परसेंट और जीरो पॉइंट थ्री एट। तो हिली एरियाज वाले जो लोग हैं, आप ये थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है कि जब ऐसी जगह आती है ना तो यहाँ पर कई बार ऐसा होता है जो हेवीली लोडेड ट्रक्स होते हैं ना, वो कई बार क्या होगा कि रुक जाते हैं, स्टॉप हो जाते हैं सडन। तो इस वजह से, क्योंकि उनको रेजिस्टेंस बहुत मिल रहा है। चलिए अब आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। Extra widening on the pavement provided because of the off tracking, अभी बताया था थोड़ी देर पहले, इज नोन एज, अभी कुछ देर पहले ही आपको बताया था कि इसे क्या कहते हैं, extra widening due to off tracking is known as. क्या करेक्ट आंसर होगा बताइए, ये तो जल्दी जल्दी सॉल्व हो जाना चाहिए। उत्तराखंड बड़ा ब्यूटीफुल है बहुत, उत्तराखंड, कश्मीर, हिमाचल प्रदेश। <clears throat> एक्स्ट्रा वाइडनिंग, हाँ ये आंसर तो जल्दी से हो जाना चाहिए, अभी तो बताया था मैंने आपको, चार स्लाइड्स पहले ही बताया था। इसे हम कहते हैं मैकेनिकल वाइडनिंग। जब हम ऑफ ट्रैक जो गाड़ी जा रही है, ट्रैक से बाहर जा रही है, उसकी वजह से जो हम वाइडन करते हैं रोड को, एक्स्ट्रा विड्थ बढ़ाते हैं, उसको बोलते हैं मैकेनिकल वाइडनिंग। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। For stopping sight distance the eye level should be. जब आप स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस की डेफिनेशन देखते हो, अभी हमने देखा कि स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस किसके सम के बराबर है, lag distance plus braking distance. पर आईआरसी ने stopping sight distance, Indian Road Congress ने स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस की एक और डेफिनेशन दी है कि कैसे डिफाइन करो। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला था ना कि मैं रोड पर हूँ, सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, कितना डिस्टेंस पहले मुझे वो ऑब्स्ट्रक्शन दिखाई दे ताकि मैं सेफली अपनी व्हीकल को स्टॉप कर सकूँ, दैट इज एसएसडी। अब उसमें मैं एक पॉइंट ऐड करूंगी। Very good, correct answer is 1.2 metre. बहुत इंटेलिजेंट है आप सब लोग। देखिए मान लो ये एक वर्टिकल कर्व है, मैं आपको थोड़ा सा एक डेफिनेशन, जो आपको डेफिनेशन समझाई थी एसएसडी की, उसमें दो चार चीजें और ऐड कर रही हूँ। ये ड्राइवर इस गाड़ी पर है, गाड़ी पिछले वाली इमेजिन करना जो मैंने पहले दिखाई थी आपको रेड कलर वाली, तो गाड़ी में ड्राइवर बैठा है, ड्राइवर का आई लेवल अबव द, ये साइड से देख रहे हो आप, साइड से जब आप इसे देख रहे हो तो आप इसको लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन बोल सकते हो। गाड़ी इस डायरेक्शन में चल रही है, ये व्हीकल के व्हील है और ये पेवमेंट का सरफेस है।
ये पेवमेंट का सरफेस है, कौन सा, ये वाला, ठीक है। जब गाड़ी इस डायरेक्शन में चल रही है, यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, कुछ भी हो सकता है सामने, तो अभी मैं इसको बोल रही हूँ किसी भी तरीके की ऑब्स्ट्रक्शन है। तो ये जो गाड़ी यहाँ से जो ड्राइवर चल रहा है, ड्राइवर की आई का level above the road surface अगर 1.2 मीटर है और ऑब्स्ट्रक्शन की height above the road surface अगर 0.15 मीटर है, ये दोनों बातें बहुत ज़रूरी हैं जो याद रखनी है। तो कितना डिस्टेंस पहले इस ड्राइवर को ये ऑब्स्ट्रक्शन रोड की सेंटर लाइन के अलोंग दिख जानी चाहिए कि वो व्हीकल को सेफली स्टॉप कर सके, दैट इज एसएसडी। याद रहेगा, वन पॉइंट फाइव नहीं होता, राफी आपने 1.5 बोला है, ऑब्जेक्ट की हाइट 0.15 मीटर होती है। कोई डाउट किसी को, है ना? ये 0.15 होती है, ये 1.2 होती है, तो करेक्ट आंसर इज 1.2 मीटर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, the inward tilt given to the cross section, inward tilt given to the cross section of the road surface throughout the length of the horizontal curve is called. Inward tilt, ये टिल्ट अभी तो बड़ा बताया था आपको थोड़ी देर पहले, इनवर्ड टिल्ट को क्या बोलते हैं। अगर आज की क्लास, अभी की क्लास आप ध्यान से सुन रहे हो तो मुझे नहीं लगता कि आप इन क्वेश्चंस में आपको डाउट आना चाहिए, क्योंकि ये तो हम डिटेल में देख चुके हैं। Inward tilt given to the cross section of the road, cross section भी समझाया, जिस डायरेक्शन में गाड़ी जाएगी उसका लेटरल वाला डायरेक्शन से अगर देखोगे तो जो टिल्ट दे रहे हो इस तरीके से रोड को, उसे हम लोग क्या बोलते हैं। Very good, correct answer is option D. ठीक है, इनवर्ट टिल्ट ऐसे दे रहे हो आप, इनवर्ट टिल्ट, यहाँ पर ये गाड़ी है, इनवर्ट टिल्ट मतलब ये इनर एज, इनवर्ट टिल्ट मतलब इनर एज, ये वाला आउटर एज, इसको आपने रेज कर दिया with respect to inner edge जो गाड़ी चल रही है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हम सुपर एलिवेशन। सुपर एलिवेशन को ही केंट बोलते हैं, केंट को ही बैंकिंग बोलते हैं, ध्यान रखिएगा आप। सुपर एलिवेशन का मतलब क्या होता है, आउटर एज को रेज करना with respect to inner edge, ताकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बैलेंस हो सके। केंट का ही नाम सुपर एलिवेशन है, सुपर एलिवेशन का ही दूसरा नाम बैंकिंग है, तीनों एक ही चीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the maximum limit of super elevation as recommended by IRC on plain terrain? Maximum value of super elevation for plain terrain. अब देखिए, ऐसा अपनी मर्जी से अगर मैं बोलूं यहाँ जितनी मर्जी हाइट रेज कर दो रोड की चलेगा, ऐसा थोड़ी ना अपनी मर्जी थोड़ा ना चलेगी, आप आउटर एज को जितना मर्जी रेज कर दो with respect to inner edge. तो ये जो आप सुपर एलिवेशन है मान लीजिए W is the width of road, आपने कैपिटल ई हाइट से उसे रेज किया है, यहाँ पर ये गाड़ी चल रही है और ये सामने की तरफ आ रही है। थ्री डी में मैं इसको ड्रॉ करके बता भी नहीं सकती, ऐसे आ रही है सामने की तरफ, लगा तो नहीं डायग्राम, नहीं, सामने की तरफ आ रही है, ये हॉरिजॉन्टल कर्व है ऐसा, ठीक है। तो इस केस में सुपर एलिवेशन क्या होता है, ये एंगल, ये स्लोप कितनी है इस रोड की, that is super elevation. Super elevation is tangent theta, कितनी स्लोप है is equals to E upon B. ये ध्यान रखिएगा, गलती कर देते हो आप, इसको मान लेते हो सुपर एलिवेशन, ये नहीं होता, ये स्लोप होती है। E is equals to tan theta which is E by B, कितना होता है? वेरी गुड, सभी का आंसर करेक्ट है, सेवन परसेंट। कितना स्लोप आप दोगे, कितना स्लोप प्रोवाइड करोगे, seven percent in the case of plain terrain, जो प्लेन एरियाज होते हैं। वेरी गुड, आपने बिल्कुल सही बताया। For hilly areas it is ten percent और अर्बन एरियाज के लिए चार परसेंट होता है, ठीक है। चलो आगे चलिए। Full amount of extra width on the pavement is provided. अभी बताया था कि एक्स्ट्रा विड्थ क्यों प्रोवाइड करते हैं, हमने एक्स्ट्रा वाइडनिंग के लिए अभी एक टॉपिक पढ़ा था ऑफ ट्रैकिंग, कि बड़ी सी व्हीकल जब एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे मोड़ काटेगी, उसके जो फ्रंट व्हील्स होंगे, उसके रियर व्हील होंगे, वो सेम पाथ नहीं फॉलो करते। जो अभी अभी नए लोग आ रहे हो, जो लेट ज्वाइन कर रहे हो और लेट उठे हो, आपको थोड़ी देर पहले की क्लास देखना, उसमें ही सारा अच्छे से बताया हुआ है। बोलिए, तो full amount of extra extra widening तो प्रोवाइड करनी पड़ेगी, नहीं तो गाड़ी ऑफ ट्रैक करेगी तो कहाँ जाएगी, कहाँ आनी चाहिए। बोल रहे हैं कि जहाँ ट्रांजिशन कर्व शुरू होता है, क्या वहाँ पर हम पूरा एक्स्ट्रा वाइडनिंग देंगे? मान लो मैंने डिसाइड किया कि एक्स्ट्रा वाइडनिंग प्रोवाइड करनी है पॉइंट सेवन फाइव मीटर, तो ये पूछना क्या चाह रहा है, ये रोड स्ट्रेट रोड था, स्ट्रेट रोड के बाद आप ट्रांजिशन कर्व देते हो, इसकी डिटेल थोड़ी और क्वेश्चंस में समझेंगे। ये स्ट्रेट रोड है, क्या आंसर बताया आप लोगों ने? कुछ ऑप्शन डी बता रहे हैं, कुछ ऑप्शन सी बता रहे हैं। ये स्ट्रेट रोड है, स्ट्रेट के बाद ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड करना पड़ता है, उसके बाद जाकर आता है ये हमारा सर्कुलर कर्व, ठीक है। तो ये देख रहे हो आप, मैंने यहाँ पर रोड को एक्स्ट्रा कुछ ना कुछ दूसरे कलर से आपको शो करती हूँ कि अगर ये ना स्ट्रेट ही जा रहा होता ना ऐसा ही, तो इसकी विड्थ ऐसे ये येलो वाली फॉलो करती। स्ट्रेट रोड की जितनी विड्थ है अगर मैं वो दिखाऊं तो वो इतनी जाती, लेकिन आप देख रहे हो रोड एक्स्ट्रा वाइडन हो रहा है। अगर मैंने एक्स्ट्रा वाइडनिंग प्रोवाइड करनी थी पॉइंट सेवन फाइव मीटर, तो वो पूछना चाह रहा है आपसे कि पॉइंट सेवन फाइव मीटर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है सर्कुलर कर्व, क्या यहाँ पर होनी चाहिए या सेंटर पे होनी चाहिए, यहाँ या जहाँ एंड हो रहा है वहाँ होनी चाहिए, या ट्रांजिशन कर्व में होनी चाहिए। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा?
At the beginning of circular curve. जिसने ऑप्शन सी बताया है वो बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो <clears throat> क्योंकि आपने डिटेल में पढ़ा होगा तभी आपको पता है इसका आंसर। तो जहाँ से सर्कुलर कर्व स्टार्ट होगा ना, मुझे वहां पर एक्स्ट्रा वाइडन रोड को करना पड़ेगा। मतलब कि अगर ये सात मीटर रोड की विड्थ यहाँ पर चली आ रही थी तो at the start of this circular curve road की विड्थ कितनी हो जानी चाहिए at the start of circular curve, मतलब इस पॉइंट पे वो seven point five, seven point seven five मुझे पूरी की पूरी प्रोवाइड कर देनी है। ये ध्यान रखना है। आंसर इज ऑप्शन सी। कुछ नहीं समझ आया किसी को तो बताना। सेंटर पे नहीं होना चाहिए, start of the circular curve होना चाहिए, ठीक है। इसकी डिटेल थोड़ी और बताऊंगी और आने वाली क्लासेस में। अगला क्वेश्चन देखिए, कल भी मेरी क्लास होने वाली है, ध्यान रखिएगा। कल हम ऐसे ही और क्वेश्चंस पढ़ेंगे और उन क्वेश्चंस की हेल्प से आपके कॉन्सेप्ट्स भी समझा समझ लेंगे जैसे हमने आज किया, ठीक है। The transition curve used on horizontal curve alignment for highway as per IRC. पूछ क्या रहा है? अच्छा, आप ट्रांजिशन कर्व दे रहे थे तो कौन सा ट्रांजिशन कर्व देना है? स्पाइरल, लेमनिस्केट, क्यूबिक पैरा या पैराबोला, या कोई भी प्रोवाइड कर सकते हैं। जब तक आप आंसर करते हैं मैं ट्रांजिशन कर्व बना देती हूँ कि ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड कहाँ करते हैं और क्या कैसे आपको इसको वो करना है। बताना क्या आंसर होगा। आप ना इस क्वेश्चन में भी बड़े कंफ्यूज रहते हो। मैंने पुराना कुछ एक्सपीरियंस मेरा ये कहता है, मैंने देखा है कि इसमें भी आपको सम, कई बार कंफ्यूजन हो जाती है कि क्या सही आंसर होगा। अभी कंफ्यूजन सारी दूर हो जाएगी, इतना अच्छे से आप चीज़ समझ लोगे। देखना, ये प्लान देख रहे हो आप लोग, प्लान देख रहे हो, यहाँ पर स्ट्रेट रोड पे गाड़ी आई, ट्रांजिशन कर्व क्यों देना पड़ा? आप बोलोगे ट्रांजिशन कर्व, मैं बोलूंगी इसलिए देना पड़ा क्योंकि ये स्ट्रेट रोड था। इसके बाद क्या मैं ऐसे रोड की विड्थ बढ़ा दूं क्या? ये सात मीटर था और मैंने बोला कि स्ट्रेट रोड के बाद रोड की विड्थ सात पॉइंट पाँच कर दो, तो ऐसे तो नहीं बढ़ा सकते ना आप सडनली विड्थ, ऐसा रोड तो कहीं नहीं देखा होगा आपने, ठीक है। तो ऐसा नहीं मैं कर सकती कि यहाँ इस पॉइंट तक रोड की विड्थ सात मीटर है और इसके बाद मैं इसको ऐसा बनाकर यहाँ पर सात पॉइंट पाँच कर दूँ, ये ऐसा रोड होता ही नहीं है। तो मैं धीरे धीरे उस एक्स्ट्रा वाइडनिंग को इंट्रोड्यूस करना चाहती हूँ जो आपको इस डायग्राम से दिख रही होगी कि मैंने यहाँ पर धीरे धीरे एक्स्ट्रा वाइडनिंग को इंट्रोड्यूस किया है, ऐसे नहीं किया कि एकदम से पूरा एक्स्ट्रा वाइडन कर रोड में एक्स्ट्रा वाइडनिंग दे दी। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? क्या बताया आपने? Cubic, parabola, valley, vertical, spiral.
एक छोटा सा आंसर करना। ये मेरा ट्रांजिशन कर्व है, ये स्ट्रेट रोड था। स्ट्रेट रोड जो होते हैं ना, इनकी रेडियस बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इसको बोलते हैं इन्फिनिटी। मान लो पाँच हज़ार मीटर है तो उस, वो बहुत ज़्यादा है इसलिए उसको इन्फिनिटी बोलते हैं। ऐसा नहीं कि है ही नहीं, इन्फाइनाइट है वैल्यू, बहुत ज़्यादा है, इसलिए जो सीधे रोड होते हैं ना उनका रेडियस बोलते हैं इन्फिनिटी। जब सर्कुलर कर्व डिज़ाइन करेंगे तो यहाँ पर हम इसका कुछ रेडियस रख लेते हैं। मान लो ये मैंने तीन सौ, दो सौ मीटर का हॉरिजॉन्टल कर्व डिज़ाइन करना है। मान लो आपको पाँच हज़ार मीटर रेडियस थी स्ट्रेट रोड की, ध्यान से सुनना इस चीज़ को, नहीं भूलोगे अगर अच्छे से सुन लेते हो। यहाँ पर रेडियस जो कर्व की है वो कितनी है, दो सौ मीटर। पाँच हज़ार रेडियस से दो सौ पे आना है। कैसे आना है, बीच में क्या प्रोवाइड किया है, ट्रांजिशन कर्व। मतलब मुझे एक ऐसा कर्व देना होगा, जैसे जैसे कर्व की लेंथ बढ़ती जाएगी वैसे वैसे रेडियस डिक्रीज होनी चाहिए सेम रेट से। जैसे जैसे कर्व की लेंथ बढ़ेगी सेम रेट से रेडियस कम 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 होती जाए। इसका मतलब length should be inversely proportional to radius. और अगर मैं आपको स्पाइरल वर्ड बोलती हूँ ना अभी स्पाइरल, तो आपके मन में क्या आता है? अगर मैं बोलती हूँ स्पाइरल, आप बोलेंगे मैम ऐसा कुछ होगा, ऐसा कुछ होगा, स्पाइरल ऐसा ही होता है ना। तो स्पाइरल में आपको क्या देख रहे हो, जैसे जैसे स्पाइरल की लेंथ बढ़ रही है वैसे वैसे रेडियस डिक्रीज हो रही है। तो यहाँ पर मेरा करेक्ट आंसर क्या होगा, स्पाइरल। बताओ भूलोगे अब क्या? जिसने अभी ये चीज सुन ली ध्यान से, क्या आप भूलोगे कि स्पाइरल हमारा क्यों आइडल ट्रांजिशन कर्व होता है? हाँ, आइडल ट्रांजिशन कर्व होगा ये, आइडल ट्रांजिशन। क्यों, क्यों स्पाइरल हमारा आइडल ट्रांजिशन कर्व होता है? क्योंकि जैसे जैसे लेंथ बढ़ेगी हमें रेडियस कम करनी है, रेडियस कम करनी है तो स्पाइरल एक ऐसा डायग्राम आपके माइंड में उस टाइम ही आ जाना चाहिए। अच्छा स्पाइरल लेंथ बढ़ रही थी, रेडियस डिक्रीज हो रहा था, तो आइडल क्या होगा, स्पाइरल। बोलिए समझ में आया ना अच्छे से? अब भूलना नहीं आप लोगों ने, ठीक है? मुझे लगता भी नहीं शायद आप भूलोगे अगर आप ध्यान से सुन रहे हो। <clears throat> चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। ये हो गया स्पाइरल, इसको तो हटा ही देते हैं यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सेम वैसा ही क्वेश्चन जो एक्स्ट्रा वाइडनिंग का थोड़ी देर पहले आपको बताया था। The mechanical widening required for the pavement width 10.5 metre on a horizontal curve जिसका रेडियस आर है। मैकेनिकल वाइडनिंग क्यों देते हैं? मैकेनिकल वाइडनिंग इसलिए देते हैं ताकि रोड ऑफ ट्रैक करेगा। ऑफ ट्रैक कितना करेगी गाड़ी, तो उतनी विड्थ हमें रोड की बढ़ानी पड़ेगी, नहीं तो गाड़ी कहाँ जाएगी। तो फिर आप गाड़ी रोड की विड्थ बढ़ाओगे, कितनी विड्थ बढ़ा रहे हो, एक्स्ट्रा वाइडनिंग कितना कर रहे हो ऑफ ट्रैकिंग फिनोमिना को कंसीडर करके, उसे हम कहते हैं यहाँ पर मैकेनिकल वाइडनिंग।
बड़ा एक ना ट्रिकी जैसा क्वेश्चन है ये, उसने न्यूमेरिकल नहीं सॉल्व करवाया आपसे। देखो सारी वैल्यूज, रेडियस आ रही है, एल लेंथ ही है। एक चीज़ है जो यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा पेपर में, अब ये थोड़ा ऐसे बैठना पड़ेगा कि अरे क्या पूछ लिया इसने, रेडियस तो दिया नहीं है, एल भी नहीं दिया हुआ। आंसर ऑप्शन ए और ऑप्शन डी आ रहा है। आ, बिल्कुल स्टार मुदस्सिर, आप L square by two R तो बता रहे हो, इसका answer L square by two R होगा, मतलब आपके कहने पर three L square by two R. चलो ऑप्शन सी भी मिल गया मुझे, ऑप्शन सी भी बताया किसी ने, तो मुझे लग रहा है इस क्वेश्चन के ना सारे ही आंसर करेक्ट है, है ना? ऐसा नहीं लग रहा आप लोगों को इसे देखकर? <laughs> आपने ऑप्शन ए भी बता दिया, सी भी बता दिया, डी भी बता दिया, कोई बी भी बता दो, बी नहीं लग रहा आपको सही आंसर। कितना बढ़िया क्वेश्चन है, सारे आंसर सही बनाए हैं किसी ने, है ना? डी कंफर्म है। <laughs> अच्छा अच्छा, कोई सी बोल दो ना यार, आपका सारे चारों ऑप्शंस हो जाएँगे करेक्ट। देखिए आपका रेडियस विड्थ कितनी है रोड की, रोड की विड्थ है हमारी 10.5 मीटर। आपने मुझे बताना है in case of multi lane pavement और मल्टी लेन रोड, हर एक लेन की विड्थ कितनी होती है? In case of multi lane road width हर एक लेन की कितनी होती है? 3.5 metre. 3.5 metre is the width per lane. तो 10.5 मीटर कितनी लेन्स हो गई? डिवाइड भी कर सकते हो, 10.5 मीटर कितनी हो गई? 3.5, 3.5, 7, 7 प्लस 3.5, 10.5। ये कितनी लेन है? स्मॉल एन की वैल्यू कितनी पुट करोगे? अब जिनका गलत हुआ ना वो याद रखना, जब आपको ये विड्थ दी होती है ऑप्शन में उसने पूरा फॉर्मूला लिखा है। मैकेनिकल वाइडनिंग निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? Mechanical widening is N L square by two R. Mechanical widening is N L square by two R. L square by two R तो सब में ही लिखा हुआ है, आपको एन ही तो पहचानना था यहाँ पर कितना है, एन कितना है, लेन्स, एन क्या रिप्रेजेंट करता है, कितना लेन है, तो 10.5 मीटर 3 लेन है। करेक्ट आंसर आप समझ गए, three L square by two R. तो कौन कौन थे जिसने ये आंसर बताया था three L square by two R? आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो और बाकी लोग भी अच्छे से पढ़ाई करो। Correct answer is option D, three L square by two R. Railway के क्वेश्चंस कल की क्लास में करवाऊँगी, कल 8 बजे क्लास है, बिल्कुल सेम टाइम पर जैसे आज थी। कच कल हम कुछ टर्म्स रेलवे की भी पढ़ने वाले, ठीक है। आंसर इज ऑप्शन डी। चलिए आगे चलते हैं।
Very easy question. Reaction time समझा दिया क्या होता है। Reaction time of the driver considered for calculating the stopping sight distance and overtaking sight distance respectively. Stopping sight distance and overtaking sight distance के लिए रिएक्शन टाइम कितना कितना होता है, रिस्पेक्टिव वैल्यू बतानी है आपको। वेरी गुड, रुक जाइए, ऑप्शन डी बता रहे आप कृष्णा, मैं समझ गई ऑप्शन डी। इसका आंसर बताइए। Reaction time of driver SSD और ओएसडी के लिए कितना कितना होता है? आंसर, रिस्पेक्टिव आंसर बताना है। ए कंफर्म, ये जो आप ए कंफर्म कर रहे हो ना, मैं आपको बार बार क्या बोल रही हूँ, रिस्पेक्टिव आंसर। रिस्पेक्टिव मतलब पहले एसएसडी बताओ फिर ओएसडी बताओ, दो वैल्यूज लिखी है ना यहाँ पर, तो पहले एसएसडी बताओ फिर ओएसडी बताओ। Correct answer is option B, confirm A नहीं है, आंसर बी क्यों होगा, याद रखना है आपने इसको, इसमें कुछ समझाना नहीं है। एसएसडी तो अभी बताया था आपको, आप अच्छे से सुन नहीं रहे हो मतलब। एसएसडी के लिए reaction time is 2.5 seconds and overtaking sight distance के लिए इट इज 2 सेकेंड्स। अगर ये क्वेश्चन में नहीं दिया जाता तो आप हमेशा ये वैल्यू को कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि ये दो <clears throat> क्योंकि ये दोनों वैल्यूज आपको आईआरसी ने रिकमेंड किया है। कभी कोई न्यूमेरिकल आए उसमें रिएक्शन टाइम नहीं दिया हो, चुपचाप आप इनको लेकर सॉल्व कर लेना, ठीक है। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये बताया था तीसरा या फोर्थ, थर्ड या फोर्थ क्वेश्चन था <clears throat> ठीक है। देखिए <clears throat> sorry, the highest point on the road surface is called, दूसरा या तीसरा क्वेश्चन था। Highest point on the road surface is called, road surface पे हाईएस्ट पॉइंट क्या होता है? Very good, correct answer is, answer is option A. Very good. आप जो ध्यान से सुन रहे हो ना, आप लोगों को समझ में आ रहा है अच्छे से। ये देखो सेम वाला डायग्राम आ गया, सबसे पहले दिखाया था आपको। ये देख रहे हो कैम्बर, कैम्बर दिया था ना स्ट्रेट रोड पर, कुछ ऐसी शेप का कैम्बर तीन तरह का प्रोवाइड कर सकते हैं, स्ट्रेट भी हो सकता है, पैराबोलिक भी हो सकता है, combination of straight and parabolic भी हो सकता है। पर जो रे ये आपका हाईएस्ट पॉइंट होगा, ये हाईएस्ट पॉइंट होगा रोड सरफेस पे, उसे हम क्या बोलते हैं, क्राउन बोलते हैं। इसे याद रखिएगा, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। ये डायग्राम भी याद रखना है। Camber is your transverse slope along the length of road. तो आंसर इज ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, As per IRC the coefficient of longitudinal friction for calculating the stopping sight distance of the vehicle जिसकी स्पीड 60 से 65 किलोमीटर पर आवर है। थोड़ा सा वैसा क्वेश्चन है जो आपको थोड़ा पढ़कर जाते अगर अच्छे से तभी कर पाओगे। मतलब आपने जिसने थोड़ा सा डिटेल में पढ़ा है तो आप इसका आंसर कर सकते हो आसानी से। देखो मैंने आपको भी बताया था, आप बताइए आंसर तब तक जिसे पता है कमेंट सेक्शन में। Lateral friction, lateral coefficient of friction की वैल्यू होती है 0.15। लेटरल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू होती है 0.15। जो longitudinal lateral coefficient of friction और लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन में क्या डिफरेंस है, ऑलरेडी मैं थोड़े टाइम पहले वाले क्वेश्चन में बता चुकी हूँ, जो लेट आए हैं वहाँ पर देख लीजिएगा। तो 0.35 से 0.40 तक वेरी करती है ये वैल्यू। तो ये क्वेश्चन जो है ये आजकल ना पूछे जाने लग गए हैं ऐसे क्वेश्चन की, डायरेक्ट वाले तो आप याद करके चले जाते हो, लेकिन ये तो वेरी कर रहा है, तो ये वेरी करता है 0.35 से 40 तक। अब बताओ इस स्पीड पे कितना होगा आंसर? आप लोग बता रहे हैं ऑप्शन सी 0.36 कंफर्म है, बाकी लोग 0.36 कंफर्म है, बाकी लोग क्या आंसर होना चाहिए? देखिए मैं आपको ना यहाँ पर एक टेबल बता देती हूँ, उस टेबल से आप लोगों को हेल्प मिल जाएगी। और भी अगर अभी तो उसने 60 के लिए क्वेश्चन पूछा है, अगर वो 100 किलोमीटर पर आवर के लिए पूछ लिए तो क्या आंसर करोगे? Correct answer is 0.36, very good. जिसने भी 0.36 बताया है, आप भी बहुत डिटेल में पढ़ रहे हो, ऐसे ही पढ़ना है, क्योंकि अगर आप सिर्फ क्वेश्चन को याद करोगे और कॉन्सेप्ट वगैरह चीज़ नहीं देखोगे ना तो बड़ा मुश्किल है मतलब आज के टाइम में। हाँ Ashoka batch English, Hindi plus English, जैसे मैं आप भी पढ़ा रही हूँ वैसा ही चलेगा, ठीक है। तो देखिए आपको क्या याद रखना है, व्हीकल की स्पीड के साथ longitudinal longi longitudinal coefficient of friction की वैल्यूज जो वेरी करती हैं, तो आप थोड़ा सा ना एग्जैक्ट नहीं, आप इनकी रेंज याद रख लेना, ठीक है, थोड़ी बहुत आप इनकी रेंज याद रख लेना। आप मुझे बताओ जैसे जैसे स्पीड बढ़ेगी कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू कम होगी या फिर ज़्यादा होगी? तो स्पीड को मैं लिख रही हूँ यहाँ पर किलोमीटर पर आवर में, तो अगर स्पीड कुछ इस रेंज में है 20 से 30 किलोमीटर पर आवर, सेकंड हम बना देते हैं इसको 40 kilometre per hour, 50 kilometre per hour, 60 kilometre per hour, 80 kilometre per hour and above. इससे ज़्यादा आपको याद भी नहीं रखना। अगर इसके बीच की कोई स्पीड है तो आप उसको <clears throat> इंटरपोलेशन से निकालोगे, अगर इसके बीच की कोई स्पीड है तो इंटरपोलेशन से निकालोगे। ये वैल्यू 0.4 तक चली जाती है, 0.38, इसको आप 0.
ज़ीरो पॉइंट एक मिनट, बीस से तीस kilometre per hour point four value होगी, ये ज़ीरो पॉइंट थ्री एट वैल्यू होगी। सिक्सटी किलोमीटर पर आवर के लिए आपने पॉइंट थ्री सिक्स बताया था, तो ये पॉइंट थ्री सेवन, ये पॉइंट थ्री सिक्स और ये पॉइंट थ्री फाइव। इसलिए कोई भी न्यूमेरिकल आए जिसमें स्पीड ज़्यादातर आपको व्हीकल की अस्सी अस्सी किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा दी जाती है, तो वहाँ पर आप इसको ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव ले सकते हो, जो कि आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस में देखने को मिलेगी कि व्हीकल की स्पीड ये दी होगी, तो आप यहाँ पर ले सकते हो। तो अभी वाला आंसर बहुत अच्छा, जिसने भी इसका आंसर सही बताया था ना, आप बहुत अच्छा कर रहे हो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, पॉइंट थ्री सिक्स। बाकी लोग जिन्होंने नहीं बताया था, आपको ना ये अभी वाली क्लास का जो पीडीएफ है ना, जितना मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, माना ज़्यादा अच्छा नहीं लिख रही हूँ पर जैसा भी लिख रही हूँ, वो पीडीएफ आपको पीडब्ल्यू ऐप पे मिल जाएगा। वहीं पर कलाम सीरीज दिख जाएगी आपको, उसमें प्लेलिस्ट होगी, वहाँ से आप इसका पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, जितने भी क्वेश्चन हमने अभी सॉल्व किए हैं with the help of diagrams और इमेजेस, ठीक है। तो आपकी वहाँ से थोड़ी अच्छी हेल्प हो जाएगी। तो आपको अभी ना ऐसे स्क्रीनशॉट लेने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप वहाँ से देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the safe stopping sight distance for a two lane traffic in a two lane road is 61.4 meter. दो ही लेन्स हैं और दोनों तरफ ट्रैफिक है। Then for a two way traffic single lane road, when the other conditions are unaltered, the safe stopping sight distance will be taken as. बोलिए, अभी पढ़ा था एसएसडी किसके बराबर होता है? सिंगल लेन रोड है, दोनों तरफ से गाड़ियां आ रही है, SSD is two times of stopping sight distance. Two lane road है, दोनों तरफ से अपनी गाड़ियां जा रही हैं, एसएसडी एसएसडी के बराबर ही होगा। इसका आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Very good, correct answer of this question is, कुछ लोग आंसर डी बता रहे हैं, कुछ आंसर बी बता रहे हैं। इसमें तो आपको मल्टीप्लाई वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, आप देख के बता दोगे इसको, तो मतलब इसमें कैलकुलेशन नहीं करनी है, कैलकुलेशन वाला काम नहीं है। बस अभी थोड़े क्वेश्चन अभी हमारे बचे हैं जो आज की क्लास में हमने करने हैं, फिर आज की क्लास को एंड करके जो रिमेनिंग क्वेश्चंस है और कुछ रेलवे के भी क्वेश्चन कल की क्लास में आप लोगों के लिए मैं लेकर आने वाली हूँ, जो क्लास आठ बजे ही होने वाली है। करेक्ट आंसर इज, कंफ्यूजन लग रहा है मुझे आप लोगों में कुछ, देखो मैं आपको स्टेटमेंट पढ़ के बता रही हूँ इस क्वेश्चन की, तो सुनना। Safe stopping sight distance, two lane traffic, two lane road.
रोड, ये रोड की सेंटर लाइन है, ये रोड की सेंटर लाइन है, ठीक है। टू लेन्स है, इस तरफ जाने वाला व्हीकल, यहाँ से वापस आने वाला vehicle, two lane traffic, two lane road. इसके लिए जितना स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस है एसएसडी एसएसडी के बराबर ही होगा, इसके लिए जितना एसएसडी है उसमें कुछ मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं होगा। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पर आती है? प्रॉब्लम तब आती है अगर ये ऐसा कुछ के, केस होता कि आपका सिंगल लेन ही होता और सामने से गाड़ी आ रही होती, then for a two way traffic, two way, इधर से भी गाड़ी आ रही है यहाँ से भी आ रही है, टू वे ट्रैफिक, लेन कौन सी है? लेन सिंगल लेन रोड है, 3.75 मीटर, अदर कंडीशंस आर अनऑल्टर्ड, तो एसएसडी कितना होगा? SSD is two times of stopping sight distance. सीधा आपको टू से मल्टीप्लाई करना था, 61.4 मल्टीप्लाई टू और आपका आंसर इज 122.8 मीटर। आपको कंफ्यूजन था, जिसको इस चीज़ में कंफ्यूजन है आप थोड़ा देर पहले की क्लास देख लेना, बाद में रिकॉर्डेड इसको, तो आपको समझ आ जाएगा एसएसडी में टू क्यू मल्टीप्लाई किया, ठीक है। चलो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। A vehicle has a wheel base of 5.5 meter. What is the off tracking negotiation on a curved path with a mean radius of 31.5 meter? Take the width of the pavement as 3.5 meter. Width of pavement 3.5 meter लेना है और आपको क्या कैलकुलेट करना है? ऑफ ट्रैकिंग। आपको स्क्वायर निकालना सिखाया था, आपको 55 को स्क्वायर जल्दी जल्दी निकाल के सॉल्व हो जाएगा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बाकी के क्वेश्चन जो हैं वो हम कल की क्लास में करेंगे। A vehicle has the wheel base of 5.5 meter, then what is the off tracking negotiation of the curve? 55 का स्क्वायर कैसे निकाला, ऑफ ट्रैकिंग कैसे लिखते हैं? Off tracking is equals to L square by 2R. Off tracking is L square by 2R, where L is the length of wheel base, 5.5 square divided by 2 multiply by radius is 31.5. 5 का 55 का स्क्वायर कैसे लिखोगे? पहले बाद वाली टर्म का स्क्वायर लिख लिया, 25 लिख लिया, बीच में डेसिमल लगा लिया, पाँच के बाद अगली टर्म छः आती है तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ये बन गया thirty point two five. Thirty one point five को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना आ जाएगा, सिक्सटी थ्री आ जाएगा, क्योंकि फाइव टू ज़ा टेन, जीरो यहाँ गया, thirty one into two sixty two और ये सिक्सटी थ्री। इसको डिवाइड करोगे, थोड़ी बहुत ना कैलकुलेशन आपको यहाँ पर आ, जल्दी करने के लिए मैं और ट्रिक्स भी बताऊंगी। आज मैंने ये सिर्फ स्क्वायर बताया है, कोशिश करूंगी कि और भी कुछ ऐसी चीज़ें लेकर आऊँ जो एग्जाम में आपका टाइम बचा दे।
तो करेक्ट आंसर इसका क्या आया? सबसे nearest answer is option D, 0.48 metre, 0.48 metre. थक तो नहीं गए हो क्वेश्चन सॉल्व करके? हाँ, सुबह आठ बजे से चल रही है लगातार क्लास, जो सुबह से बैठे हुए हैं सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन, मजा आ रहा है क्लास में? क्योंकि मुझे कल कुछ लोग कह रहे थे कि मैम आधी नींद में कैसे करेंगे, आधी नींद तो नहीं है आप लोगों की, नींद हो गई ना गायब। हाँ, मजा आ रहा है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए? अगर मजा आ रहा है तो एक क्वेश्चन और करवाऊंगी, फिर क्लास को एंड करूंगी। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, बाकी कल, बाकी कल कंटिन्यू करेंगे। लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बिल्कुल सिंपल आसान जैसा प्यारा सा क्वेश्चन, इससे एंड करते हैं अपनी क्लास, इसके बाद से कल से शुरू करेंगे। एल स्क्वायर, आप जो बोल रहे हो ना L square by twenty four R, वो शिफ्ट का फॉर्मूला है, shift in transition curve. Question में क्या पूछा है? क्वेश्चन में ऑफ ट्रैकिंग पूछा है, कंफ्यूज मत होइएगा। Off tracking L square by two और टू आर होता है, mechanical widening is N L square by two R. Okay, I hope clear होगा। लास्ट इस क्वेश्चन से एंड करते हैं क्लास। बोलिए, A curve that changes the alignment of road from downhill to uphill is called. Downhill to uphill is called. कौन, कौन सा कर्व है यहाँ पर? Sag curve, transition curve, summit curve या reverse curve? Sag curve, transition, summit या फिर reverse curve. That changes the alignment of road downhill. पहले आप नीचे की तरफ आए, डाउन हिल नाम से पता चल रहा है, देन अप हिल ऊपर की तरफ ले जा रहे हो गाड़ी, तो किस तरीके का कर्व है ये? सैग ट्रांजिशन। वेरी गुड, सभी आंसर कर दो। बोला तो अभी लास्ट, लास्ट क्वेश्चन कर रहे हैं क्लास का और इतना सिंपल आसान क्वेश्चन है। मैं चाहती हूँ सबका आंसर आए, चाहे गलत ही आए, चाहे जो आपको लग रहा है वो आंसर बता दो। Correct answer is very good, lock कर दिया है बिल्कुल, आप बोल रहे लॉक कर दिया जाए, sag curve is correct answer. देखो क्या पूछा है, alignment of road changes from downhill, downward gradient, then uphill, upward gradient. तो ये आ जाएगा मेरा डाउनवर्ड ग्रेडियंट, ठीक है, या आप इसको डाउन हिल बोल रहे हो, then uphill, upward gradient, upward gradient, uphill. तो जब मैं यहाँ पर कर्व बनाऊं, ये देखिए कुछ ऐसा सा कर्व बनेगा। ये जो कर्व बना जिसका सेंटर यहाँ पर कुछ है, कैसा कर्व है ये? सैग दिख रहा है ना, इसमें फॉल होता है या जिसको सैग बोलते हैं। तो ये हमारा कैसा कर्व है? सैग कर्व।
Sag curve. Correct answer क्या होगा? आपको मैं समझाऊंगी transition curve, summit curve, reverse curve क्या होता है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सैग कर्व। समझ में आया? बताइए। अच्छा, मुझे एक आंसर इसके साथ ही कर दो आप लोग। अगर पहले अप हिल होता बाद में डाउन हिल होता, और मैं इसी कर्व को ऐसा कुछ बनाती, पहले अप हिल होता बाद में डाउन हिल होता है, ये इसका नाम क्या होता है ये बता दो, इसका नाम क्या होता है? पहले अप हिल होता फिर डाउन हिल होता। सैग तो अभी बता दिया, मैं इसको साथ में बना रही हूँ। इस कर्व का नाम क्या होता है? ये दोनों आप वर्टिकल कर्व चैप्टर आता है ना उसमें पढ़ते हैं। मान लो ये कर्व का सेंटर ओ है और यहाँ भी कर्व का सेंटर ओ दिखा दिया। बोलो ये कौन सा कर्व है? Up hill then down hill, up hill के बाद डाउन हिल, वेरी गुड। तो ये वाला कर्व है समिट कर्व, ये वाला कर्व है हमारा समिट कर्व, क्योंकि इसमें एक positive gradient, ascending gradient, positive बोलूं या असेंडिंग ग्रेडियंट बोलूं या आप इसको अप हिल बोलो, पहले ये आएगा और अगर बाद में नेगेटिव ग्रेडियंट या फिर डिसेंडिंग ग्रेडियंट या फिर डाउन हिल अगर ये आता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, पहले ये आएगा और ये आएगा, उसे हम बोलते हैं समिट कर्व और इसे हम कहते हैं वैली कर्व। और जो यहाँ एंगल बनता है इसे हम बोलते हैं डिफ्लेक्शन एंगल। इसका क्वेश्चन कल की क्लास में देखेंगे, इसे बोलते हैं डिफ्लेक्शन एंगल। इसका हम क्वेश्चन कल करेंगे, डिफ्लेक्शन एंगल हम कैसे निकालते हैं, है ना। स्क्वायर पैराबोला प्रेफर, बिल्कुल बहुत अच्छा पढ़ाई कर रहे हो, स्क्वायर पैराबोला प्रेफर करते हैं। और भी क्वेश्चन करेंगे कल, वर्टिकल कर्व भी करेंगे कल, ट्रैफिक इंजीनियरिंग। आज मैं ट्रैफिक का क्वेश्चन नहीं करवा पाई, ज्योमेट्रिक डिजाइन में थोड़ा हमारा टाइम चला गया। ट्रैफिक इंजीनियरिंग के क्वेश्चन भी मैं कल करवाऊंगी, एक बार देख लेती हूँ रुको। ट्रैफिक इंजीनियरिंग के क्वेश्चन करते हैं। अच्छा, अभी टॉपिक में लिखा ही है ना कि ट्रैफिक इंजीनियरिंग मैंने आपको पढ़ाना था, तो ट्रैफिक की थोड़ी सी शुरुआत कर देते हैं तो अच्छा हो जाएगा, ठीक है। आप बोलेंगे मैम पाँच मिनट से बोल रही है कि मैं जा रही हूँ जा रही हूँ, आपको बोला था कि ट्रैफिक भी करेंगे, ट्रैफिक शुरू कर देते हैं ताकि कल आप ट्रैफिक से ही आगे कंटिन्यू करो। रेलवे कल करवाऊंगी ना, रेलवे कल करवाऊंगी। आपको बोला था अभी कि लास्ट क्वेश्चन है, ये पक्का वाला लास्ट क्वेश्चन है क्योंकि ट्रैफिक का एक क्वेश्चन तो बनता ही है जब बोला था कि ट्रैफिक इंजीनियरिंग पढ़ना है। अच्छा, बाकी इसके आगे कल सीखेंगे। The free flow speed is given as 20 kilometer per hour. What is the speed at maximum flow? Last answer कर दो फिर आराम से। सर की क्लास चलने वाली है दस बजे।
तो सचिन मोदी सर की क्लास है रीजनिंग की, उसमें जाना होगा आपने। 20 kilometre per hour is the free flow speed, इसको आप वी एफ से लिखते हो और इसका एक्सप्लेनेशन मैं कल आपको दूंगी, ठीक है, कि ये सब क्या होता है डिटेल में बताऊंगी। फ्री फ्लो स्पीड क्या होता है और मैक्सिमम फ्लो। करेक्ट आंसर बताइए। फ्री फ्लो स्पीड दी है 20 kilometre per hour, what is the maximum flow? Q max निकालना है। क्यू मैक्स किसके बराबर होता है? V F into K J by four. Q max is V F into K J by four. आपको बोल रहा है what is the speed at maximum flow, तो एट मैक्सिमम फ्लो जो स्पीड होती है that is half of the free flow speed, और जो डेंसिटी होती है that is half of the jam density. वहां से ये फॉर्मूला आता है। तो एट मैक्सिमम फ्लो स्पीड के लिए निकालनी है तो क्या करना होगा, फ्री फ्लो का हाफ करना होगा। Correct answer is 10 kilometre per hour. Free flow speed वो स्पीड है जिस स्पीड से आप जब गाड़ी चलाओ ना रोड पर, मतलब आप जिस मैक्सिमम स्पीड से गाड़ी चला सकते हो जब रोड खाली है, that is free flow speed. मान लो मैं रात को 3-4 बजे गाड़ी चला रही हूँ, रात या सुबह बोल दो उसको जो भी, तो जिस मैक्सिमम स्पीड से मैं व्हीकल रोड पर चला पाऊंगी उस मैक्सिमम स्पीड को हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं फ्री फ्लो स्पीड। ठीक है, क्लियर है सभी को फ्री फ्लो स्पीड क्या होता है बोलिए। अब ट्रैफिक बोला था ना कि ट्रैफिक बताना है आपको, ट्रैफिक से स्टार्ट कर दिए। कल हम ट्रैफिक इसके आगे कंटिन्यू करेंगे, कुछ ज्योमेट्रिक डिज़ाइन के भी क्वेश्चंस करेंगे और थोड़े बहुत रेलवे के क्वेश्चंस भी करेंगे। ठीक है, जल्दी से बता दो आज की क्लास कैसी थी? अच्छी थी आज की क्लास? मज़ा आया पढ़ाई करके? हाईवे इंजीनियरिंग इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, उसको हम उतना ही इंटरेस्ट से पढ़ेंगे। जितना मैं आपको प्रैक्टिकल चीज़ों से रिलेट करूँगी आप उनको दिमाग में स-, स-, मतलब, अ, याद रख पाओगे कि ये क्या चीज़ थी, है ना। रट्टा मारने के कंपैरिजन में जब जितना हम चीज़ें देखते हैं वो उतना ज़्यादा क्लियर होता है। तो कल हमारी सेम टाइम पर सुबह एट ए एम क्लास रहेगी और सभी ने सुबह 8 बजे की क्लास में कल आना है। कल क्या डेट है? आई थिंक 28 है ना, तो 28 जनवरी। वैसे तो यहाँ पर आपको यूट्यूब पर शो भी हो जाएगी, आप रिमाइंडर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि कल वो 3 टॉपिक्स जो मैंने आपको बताए, अ, कैलकुलेशन ना मैं आपको न्यूमेरिकल्स के साथ ही बताऊंगी, आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा, ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो 28 जनवरी कल 8 बजे मिलते हैं सुबह की क्लास में। अ, ट्रैफिक, ज्योमेट्रिक डिज-, ज्योमेट्रिक डिज़ाइन, थोड़ा सा पेमेंट डिज़ाइन और कुछ रेलवे इंजीनियरिंग के क्वेश्चंस के साथ। ठीक है, वेरी गुड। चलिए तो एंड करते हैं फिर अभी की क्लास, और कल की क्लास में मिलते हैं सुबह 8 बजे। सो, कोई डाउट रह गया हो आज की क्लास में तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, क्योंकि कल फिर से मिलना है तो कोशिश करूंगी कि कल की क्लास में उसको मैं आपका सॉल्व कर पाऊँ। ठीक है, इसी के साथ साथ थैंक यू एवरीवन और हैव अ नाइस डे।
सॉरी।